दोस्तों government एग्जाम की तैयारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल preparationadda को और बेल आइकन दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? चलिए स्टार्ट करते हैं धातुओं के बारे में, केमिस्ट्री का चैप्टर नंबर 11। अब धातुएं कहते किसको है? metals कहते किसको है? मेटल उन सभी को कहते हैं जो बहुत आसानी से अपना धनायन बना लेती हैं। जैसे कि सोडियम है, ये आसानी से एक इलेक्ट्रॉन त्याग के सोडियम प्लस बना लेती है। कैल्शियम है, ये बहुत आसानी से दो इलेक्ट्रॉन त्याग के सी ए प्लस टू में बना लेती है। तो इस तरह से पीरियोडिक टेबल के अंदर बहुत सारी metals हैं जो बहुत आसानी से अपना इलेक्ट्रॉन त्याग करके अपना कैटायन बना लेती हैं, धनायन। इसकी प्रॉपर्टीज क्या है? धातुएं जो होती हैं वो चमकदार होती हैं। कभी-कभी ये पूछा जाता है कि धातुओं के अंदर चमकदार गुण किसकी वजह से आता है, तो ये आपको पता होगा चमकदार गुण जो आता है धातुओं के अंदर, वो धातुओं के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स की उपस्थिति की वजह से आता है। फ्री इलेक्ट्रॉन्स बहुत ज्यादा होते हैं, उनकी वजह से चमक, चमकदार गुण आता है धातुओं के अंदर। और धातुएं जो होती हैं वो अधातुवर्धीय होती हैं, इसको इंग्लिश में बोलते हैं मैलिएबल। इसका मतलब ये होता है कि धातुओं को आप पीट पीट कर उनकी शीट बना सकते हो, उनकी चादरें बना सकते हो। तो ये प्रॉपर्टी कहलाती है मैलिएबिलिटी, अधातुवर्धीय। और धातु जो होती हैं वो तन्य भी होती हैं। तन्य मतलब क्या है, आप धातुओं के जो है वायर भी बना सकते हो, तार भी बना सकते हो खींच कर। तो ये कुछ धातुओं के बारे में। लेकिन हाइड्रोजन जो है वो धातु नहीं है, लेकिन हाइड्रोजन अपना आयन बना लेती है, लेकिन इजीली नहीं बनाती, आसानी से नहीं बनाती। आयन बनाती है लेकिन आसानी से नहीं बनाती। अब आसानी से नहीं बनाती तो ये मेटल की कैटेगरी में नहीं आती। मेटल पीरियोडिक टेबल के अंदर सबसे ज्यादा जो मेटल पाए जाते हैं पीरियोडिक टेबल के अंदर वो डी ब्लॉक में पाए जाते हैं। एस ब्लॉक भी मेटेलिक ग्रुप है, लेकिन पी के अंदर जो है वो मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड ये तीनों पाए जाते हैं। आगे चलते हैं, मेटल की कुछ, कुछ यहाँ metals लिए हुए हैं जिनकी चालकता का क्रम लिखा हुआ है। तो कुछ धातुओं की चालकता का क्रम ये है कि सबसे ज्यादा चालकता जो पाई जाती है वो चांदी के अंदर पाई जाती है। अगर सोने को ले लिया जाए, अगर सोना भी ले लिया जाए तो सबसे ज्यादा सोने की हो जाएगी, और फिर चांदी की, चांदी के बाद आता है तांबा, उसके बाद एल्यूमिनियम और इसके बाद टंगस्टन। ये आपको तीन याद रखने हैं, आपको सोने का भी नहीं देखना, आपको चांदी, तांबा, एल्यूमिनियम। चांदी का जो फॉर्मूला होता है वो चांदी का फॉर्मूला होता है सिल्वर एजी, और कॉपर, कॉपर का होता है सी यू, एल्यूमिनियम का होता है ए एल। तो सबसे ज्यादा जो होती है कंडक्टिविटी वो होती है चांदी की, तांबे की, फिर एल्यूमिनियम की। ये पूछा गया क्वेश्चन कई बार, चार ऑप्शन देता, पूछता है किसमें से, इसमें चारों में से किसकी चालकता सबसे ज्यादा अधिक है। क्वेश्चन इस तरह से दे देता है कि पूछता है कि निम्न में से किसकी चालकता सबसे ज्यादा है, तो ऑप्शन क्या होगा उसका, चांदी। अब देखते हैं सीसे का ऊष्मीय मान एवं विद्युत चालकता सबसे कम होती है। सीसा क्या होता है? सीसा पीरियोडिक टेबल में लेड को बोलते हैं, पीबी। ये एक स्थायी तत्व है जो कि नाभिकीय विखंडन के पश्चात बनता है। तो ये नाभिकीय विखंडन के पश्चात बना लेड, लेड एक स्थायी तत्व है जिसका ऊष्मीय मान, ऊष्मीय चालकता और इलेक्ट्रिक चालकता दोनों कम होती हैं। विद्युत चालकता और ऊष्मीय चालकता दोनों बहुत ज्यादा कम होती हैं। डाउट आएगा आपको, आपको ये डाउट आएगा कि यार सबसे ज्यादा कम चालकता तो हीरे की या फिर कार्बन की होती है, तो फिर ये सीसा कहाँ से आ गया? तो मैं आपको बता देता हूँ, कार्बन की बेशक चालकता सबसे कम होती है विद्युत चालकता, लेकिन उसकी ऊष्मीय चालकता बहुत ज्यादा अधिक होती है। लेकिन हमको यहाँ ओवरऑल दोनों चालकताएं कम दिखानी है, इसलिए इसका आंसर जो हो जाएगा लेड हो जाएगा। अब धातुओं के ऑक्साइडों की प्रकृति क्षारीय होती है। धातुओं के ऑक्साइडों की प्रकृति क्षारीय होती है और अधातुओं के ऑक्साइड, ऑक्साइड मतलब क्या होते हैं? ऑक्सीजन लगा हुई हो किसी कंपाउंड के अंदर, जैसे कि N A, N A two O, तो ये धातु का ऑक्साइड है, क्योंकि सोडियम के साथ ऑक्सीजन लगा हुई है तो धातु का ऑक्साइड। और अगर कुछ इस तरह से होगा पी टू ओ थ्री, तो ये हो जाएगा फास्फोरस का ऑक्साइड। तो धातुओं के ऑक्साइड जो होते हैं वो मेटेलिक होते हैं, सॉरी धातुओं के ऑक्साइड जो होते हैं वो क्षारीय होते हैं, और अधातुओं के ऑक्साइड जो होते हैं वो अम्लीय होते हैं। कैसे होते हैं? अम्लीय, एसिडिक होते हैं, और ये होते हैं क्षारीय। ये क्षारीय अम्लीय कैसे पता चलेगा आपको? क्षारीय अम्लीय पता करने के लिए आपको लक्स फ्लूइड का एसिड बेस सिद्धांत पढ़ना पड़ेगा। लक्स फ्लूइड ने, लक्स फ्लूइड के एसिड बेस सिद्धांत के अनुसार मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि एसिड कौन से होते हैं। एसिड वो होते हैं जो ऑक्साइडों को ग्रहण करते हैं, और बेस वो होते हैं जो ऑक्साइडों को देते हैं। ठीक है, तो बेस क्या होते हैं? लक्स फ्लूइड सिद्धांत के अनुसार वो होते हैं जो अपने अंदर से ऑक्साइड आयन को निकाल देते हैं, तो बेस वो होते हैं। अब देखो मेटल है, मेटल अपने अंदर से बहुत आसानी से, मेटल ये है, मेटल ये है, अपने अंदर से बहुत ही इजीली तरीके से ये जो है ऑक्साइड को निकाल देगी। कैसे निकालेगी? ये इस तरह से दे देगी N A plus two plus O minus two. तो ये अपने अंदर से ऑक्साइडों को दे दी। तो ऑक्साइडों को देने के बाद मेटल एन ए टू ओ ने ऑक्साइड दिए, तो ये एन ए टू ओ जो कहलाएगा ये बेस कहलाएगा जो ऑक्साइड देते हैं। अब भले ही एन ए प्लस टू ये एक एसिड की तरह काम करे, लेकिन एन ए टू ओ जो कहलाएगा वो क्या कहलाएगा? बेस कहलाएगा। एन ए टू ओ का ये एन ए प्लस टू ये कॉन्जुगेट एसिड है, लेकिन लक्स फ्लूइड सिद्धांत के अनुसार बस हमें इतना ध्यान रखना है कि बेस वो होते हैं जो अपने अंदर से ऑक्साइड आयन निकाल देते हैं। तो इसलिए धातुओं के ऑक्साइडों की प्रकृति क्या होती है? क्षारीय होती है, और अधातुओं के ऑक्साइडों की प्रकृति क्या होती है? अम्लीय होती है। ये बात ध्यान में रखनी है। अब आगे चलते हैं।
अब जैसे कि क्रोमियम ऑक्साइड है, देखो क्रोमियम ऑक्साइड है तो क्रोमियम जो है अधातु तो नहीं है, धातु है, लेकिन ये इतना भी अच्छा धातु नहीं है, इसलिए जो इसका ऑक्साइड है कभी-कभी एम्फोटेरिक उभयधर्मी या फिर कभी-कभी ये जो है अम्लीय की तरफ चला जाता है, तो इसका ऑक्साइड जो है वो अम्लीय होता है। कुछ ऑक्साइड ऐसे होते हैं, आपने पीरियोडिक टेबल में देखा होगा पी ब्लॉक के अंदर, पी ब्लॉक के अंदर यहाँ पर एक डायगोनल ग्रुप्स हैं, डायगोनल एलिमेंट हैं, लगभग काफी सारे हैं, छह सात हैं, ये सारे के सारे एम्फोटेरिक हैं, उभयधर्मी हैं। उभयधर्मी का मतलब क्या होता है? उभयधर्मी का मतलब ये होता है कि ये कभी-कभी एसिड से भी रिएक्शन कर लेते हैं, कभी-कभी बेस से रिएक्शन कर लेते हैं, मतलब दोनों से रिएक्शन करते हैं, या फिर यूँ कहें कि इनके ऑक्साइड जो होते हैं, इनके ऑक्साइड वो एसिडिक भी होते हैं और इनके ऑक्साइड बेसिक भी होते हैं। जैसे कि पीबीओ, तो लेड ऑक्साइड ये एसिड की तरह भी काम करता है, बेस की तरह भी काम करता है। तो जो एसिड और बेस दोनों की तरह काम करते हैं उनको बोलते हैं उभयधर्मी। तो जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ पीरियोडिक टेबल में ओसीएल फिकान, मैं इसकी एक ट्रिक बता चुका था बहुत पहले, बो सी जी आर एंटी टेलुपो, बो सी जी आर एंटी टेलुपो। बो, इसकी ट्रिक ये थी कि ये जो मैंने आपको लिख रखी है बो सी जी आर एंटी टेलुपो, ये है मेटेलॉइडो की ट्रिक। बोरॉन, सिलिकॉन, जर्मेनियम और टिन, लेड, पोलोनियम, ये इसको मिटा दीजिए, टिन, लेड, पोलोनियम। तो इनके जो ऑक्साइड होंगे ज़्यादातर, ये तो हंड्रेड परसेंट क्या है, उभयधर्मी है, तो इनके ऑक्साइडों की प्रकृति क्या होगी, उभयधर्मी होगी। लेकिन कुछ डी ब्लॉक के अंदर भी होते हैं और कुछ पी ब्लॉक के अंदर और भी होते हैं, जैसे कि एक एक्सेप्शनल है एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम का ऑक्साइड भी उभयधर्मी की तरह काम करता है, कभी-कभी एसिडिक तो कभी-कभी बेसिक। और जिंक जो है, जिंक, जिंक डी ब्लॉक का है, cobalt, cobalt, nickel, copper, zinc. तो कॉपर और जिंक के ऑक्साइड भी कभी-कभी ये एम्फोटेरिक की तरह काम करते हैं। आगे चलते हैं, देखिए अब मैं आपको जैसे कि बहुत पहले मैंने वीडियो बनाई थी, उसमें बताया था कि जो अर्थ है, अर्थ की अपर क्रस्ट, अपर क्रस्ट मतलब जिस पर हम रह रहे हैं, ये होती है ऊपरी सतह। तो ऊपरी सतह में जो पाए जाते हैं तत्व, उनकी एक ट्रिक बताई थी मैंने, क्या था वो, ओसीएल, ओसीएल फी का ना के मग, ओसीएल फी काना के मग का मतलब ये है oxygen, silicon, aluminium, iron, calcium, sodium, potassium, manganese. तो ऊपरी सतह में सबसे ज्यादा जो तत्व पाया जाता है वो पाया जाता है ऑक्सीजन, और दूसरे नंबर का तत्व पाया जाता है सिलिकॉन, और तीसरे नंबर का तत्व पाया जाता है एल्यूमिनियम। लेकिन अगर हमसे ये पूछेगा कि अर्थ की ऊपरी सतह में, ऊपरी पर्पटी में सबसे ज्यादा धातु कौन सी पाई जाती है, तो जवाब क्या होगा, एल्यूमिनियम। क्योंकि एल्यूमिनियम से पहले सिलिकॉन आता है और ऑक्सीजन आता है, दोनों ही धातु नहीं है। ऑक्सीजन क्या है, ये एक गैस है, और सिलिकॉन क्या है, ये एक, ये अधातु है। तो आपसे ये पूछ सकता है। तो अब सिर्फ मैं अगर इस चीज की बात करूं कि ऊपरी सतह में या ऊपरी पर्पटी में कितनी धातुएं पाई जाती हैं, कौन सी सबसे ज्यादा धातु पाई जाती है, तो जवाब क्या होगा, एल्यूमिनियम सबसे ज्यादा पाई जाती है ऊपरी पर्पटी में, जो सात परसेंट है, और लोहा उसके बाद पाया जाता है। जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ यहाँ से अल्फीका, एल्यूमिनियम, आयरन, कैल्शियम। तो कैल्शियम तीस परसेंट, तीन परसेंट पाया जाता है। तो इनका ऑर्डर आपको रटने की जरूरत नहीं है, बस आपको ये ट्रिक याद कर लीजिए, याद हो जाएगा सब कुछ। ओसीएल फिकाना के मग। अब चलते हैं खनिज की तरफ। minerals किसको बोलते हैं? अब देखिए ऊपरी पर्पटी में तो बहुत सारे metals होंगे, बहुत सारे यौगिक होंगे, बहुत सारे कंपाउंड होंगे, तो वो सारे के सारे क्या होते हैं जो कि प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं ऊपरी सतह में, ऊपरी पर्पटी में, वो सबको क्या कहते हैं? मिनरल बोलते हैं। ठीक है, मिनरल खत्म हो गया। अब आता है और। ओर्स मतलब अयस्क। अयस्क क्या होते हैं? अयस्क देखो धातुओं के होते हैं। जैसे कि मैं एल्यूमिनियम की बात करूं तो एल्यूमिनियम का होता है एल टू ओ थ्री, मतलब एल्यूमिनियम जो है ये मुक्त अवस्था में नहीं पाया जाता, संयुक्त अवस्था में पाया जाता है। संयुक्त अवस्था बोलते हैं ये, और मुक्त अवस्था होती है जैसे कि सोना जो होता है, सोना ये मुक्त अवस्था में पाया जाता है ज्यादातर। तो जो धातु बहुत ज्यादा क्रियाशील होते हैं वो कभी मुक्त अवस्था में पाए नहीं जाते, फ्री अवस्था में नहीं होते हैं, वो कोई ना कोई कंपाउंड बनाए हुए रहते हैं। हमें बस केमिकल प्रोसेस से उन कंपाउंड में से वो मेटल निकालनी होती है। तो मैं आपको बता दूं जिनकी क्रियाशीलता बहुत ज्यादा होती है वो संयुक्त अवस्था में रहते हैं, मुक्त अवस्था में कभी नहीं रहते। अब जैसे कि एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम की क्रियाशीलता काफी अधिक है, तो ये भी क्या है, ये एक संयुक्त अवस्था में है, मुक्त अवस्था में नहीं है। तो वो सभी, वो सभी मिनरल जो अर्थ की ऊपरी सतह में पाए जाते हैं जिनसे हम मेटल बना सकें, धातुएं निकाल सकें, तो वो सारे के सारे कहलाते हैं ओर्स। ठीक है, ओर्स के बारे में आपको पता चल गया, जैसे कि एल्यूमिनियम का ओर है ये लिखा हुआ ए एल टू ओ थ्री, तो वो सारे के सारे मिनरल जिनसे हम धातुएं निकालते हैं ओर कहलाते हैं, अयस्क कहलाते हैं। अब अयस्कों का सांद्रण करते हैं, निष्कर्षण करते हैं, किस तरह से अयस्क के अंदर से हम धातु निकालते हैं, तो ये बहुत लंबा प्रोसेस होता है, हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन अयस्कों के सांद्रण के पश्चात जो बनती है वो प्योर शुद्ध धातु बनती है। समझ रहे हैं आप? अयस्कों के सांद्रण के पश्चात आपको शुद्ध धातु मिलती है। अयस्कों का सांद्रण क्या कहलाता है? एक शुद्ध अयस्क से, मतलब और से आपको शुद्ध मेटल मिल रही है। एक और से, और से ओ आर ई, और मतलब अयस्क से आपको शुद्ध मेटल मिल रही है, शुद्ध धातु मिल रही है। तो शुद्ध धातु निकालने की इस विधि को बोलते हैं अयस्कों का सांद्रण। अयस्कों का सांद्रण करने के लिए आपको बहुत ज्यादा स्टेजेस से गुजरना पड़ता है, बहुत मुश्किलों से धातुएं बनाई जाती हैं, अयस्क लाए जाते हैं, उनको पीसे जाता है, उनको सुखाया जाता है, उनको अंदर से गंदगी निकाली जाती है, और बहुत केमिकल प्रोसेस के बाद जो है आपको प्योर धातु निकालनी पड़ती है। जैसे कि ए एल टू ओ थ्री है एल्यूमिनियम के ऑक्साइड के रूप में, मतलब एक पत्थर होगा, एक तरह का पत्थर, उसके अंदर से आपको एल्यूमिनियम निकालना है। तो ये है अयस्कों का सांद्रण, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे चलते हैं। अब जैसे कि मैं आपको बता रहा था धातु कर्म के बारे में, धातु कर्म के बारे में देखो हम पीछे बता चुके हैं, सब कुछ वही है। आपके पास अयस्क है, अयस्क क्या होते हैं एक बार फिर बता देता हूँ। अयस्क जो होते हैं वो और होते हैं, और बोलते हैं जिनके अंदर धातुएं होती हैं। ये हमारे पास मिनरल होते हैं अर्थ की ऊपर की परत में जो पाए जाते हैं। अब इन ओर से, इन अयस्कों से मैं धातु निकालने जा रहा हूँ, तो बहुत सारे प्रोसेस से निकल के जाना पड़ता है, आपको बहुत सारी मेथड लगानी पड़ती हैं, बहुत सारे प्रोसेस से गुजर के जाना पड़ता है। तो वो सारे के सारे प्रोसेस ही क्या कहलाते हैं, धातु कर्म कहलाते हैं, जिससे मुझे प्योर धातु मिल जाए। तो ये पूरी विधि जो कहलाती है धातु कर्म कहलाती है। अब इसके अंदर आता है gangue. अब gangue क्या होता है? अब अयस्क में जो अयस्क आप निकाल कर लेकर आए हैं, मिट्टी लेकर आए हैं या पत्थर लेकर आए हैं, जिसके अंदर से आपको कोई पदार्थ निकालना, शुद्ध शुद्ध मेटल निकालनी है। सपोज दैट अगर मैं एल्यूमिनियम की बात करूं तो A L two O three होता है डॉट टू एच टू, ये एल्यूमिना है। अब इस एल्यूमिना के अंदर से आपको क्या निकालना, प्योर एल्यूमिनियम निकालना। तो प्योर एल्यूमिनियम निकालना तो हो सकता है इसके साथ गंदगी चिपकी हुई हो, हो सकता है इस पूरे अयस्क के साथ मिट्टी लगी हुई हो, तो इसके साथ गंदगी मिट्टी बहुत सारी चीजें लगी हुई होती हैं, उन गंदगियों को क्या बोलते हैं, gangue बोलते हैं। इनको हटाया कैसे जाता है? इनको हटाने के लिए आपको एक, एक अलग से फ्लस्क होता है, फ्लस्क लगाना पड़ता है। फ्लस्क क्या होता है? ये अलग से लगाया गया एक पदार्थ होता है जो इसके अंदर मिली हुई अशुद्धियों को, अयस्क के अंदर मिली हुई अशुद्धियों को हटा देता है। इसको क्या बोलते हैं, अयस्क बोलते हैं। अब अयस्क के साथ क्या किया, अब अयस्क ने तो क्या कर लिया, इसको अशुद्धियों को हटा दिया। अब इसमें नई चीज आती है धातु मल, gangue एवं फ्लस्क। gangue क्या होता है मैं आपको बता चुका हूँ, जो गंदगी लगी हुई होती है, और फ्लस्क मैंने जो इन गंदगी को हटाने के लिए क्या किया है, डाला है इसके अंदर। तो gangue और फ्लस्क के मिलाने से बना पदार्थ जो कहलाता है वो धातु मल कहलाता है। धातुओं का मल, धातु मल कहलाता है, slag बोलते हैं इसको, slag. slag फॉर्मेशन हो गया, मतलब आपके पास A L two O three था, आपने क्या किया इसके अंदर डाल दिया फ्लस्क और इसके अंदर डाल दिया, इसके अंदर gangue तो होगा लगा हुआ, बहुत सारा गंदगी होगी, इसके अंदर आपने फ्लस्क डाल दिया, तो gangue और फ्लस्क दोनों मिल जाएंगे, जो मिलकर बनेगा वो कहलाएगा धातु मल, जो बहुत गंदा सा होगा। आगे देखते हैं निस्तापन क्या होता है। निस्तापन क्या होता है, इस प्रक्रिया में धातु के अयस्क को उसके मेल्टिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, धातु का वो तापमान जिस पर धातु पिघलना शुरू कर दे, है ना, गर्म होकर पिघलना शुरू कर दे, वो उसका द्रवणांक कहलाता है मेल्टिंग पॉइंट। तो इस प्रक्रिया में धातु के अयस्क को उसके द्रवणांक मेल्टिंग पॉइंट से नीचे के ताप पर गर्म करते हैं ताकि अयस्क में मिले वाष्पशील पदार्थ की अशुद्धियां दूर हो जाएं। तो आपको ध्यान रखना है वाष्पशील पदार्थ की अशुद्धियों को ही दूर करना, तो वह कहलाती है calcination, निस्तापन। तो निस्तापन प्रोसेस क्या होता है, अयस्कों के अंदर जितने भी आपके पास और होते हैं उनके अंदर जो वाष्पशील अशुद्धियां होती हैं, अब देखिए अयस्कों के अंदर कुछ ऐसी अशुद्धियां होंगी जो गर्म करने पर उड़ेंगी, तो कुछ ऐसी अशुद्धियां होंगी कि बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद, जलाने के बाद हो सकता है अयस्क को जलाना पड़ जाए तब जाकर वो दूर हो। तो पहले हम उसके अंदर से दूर कर रहे हैं वाष्पशील अशुद्धियां। वाष्पशील मतलब जो उड़ सके, जैसे कि नमी हो गई, ये भी वाष्पशील अशुद्धि है। कोई और उसके साथ, कोई और उसके साथ लिक्विड चिपका हुआ हो सकता है जिसको गर्म करने पर उड़ जाए। तो वाष्पशील अशुद्धियां दूर करने के लिए जो प्रोसेस लगाया जाता है वो होता है निस्तापन। इतना गर्म करते हैं कि धातु पिघले नहीं और इसके अंदर से जितने भी वाष्पशील अशुद्धियां वो दूर हो जाएं। अब आता है, एक आता है भर्जन।
भर्जन या फिर roasting इसको बोलते हैं। roasting इस प्रक्रिया में क्या होता है, इस प्रक्रिया में आपको अशुद्धियाँ दूर करनी पड़ती हैं, लेकिन ऐसी अशुद्धियों को दूर किया जाता है जो ना तो बाष्पशील हो और ना आसानी से निकल सके, मतलब उसको जलाकर निकाला जाता है, ऑक्सीकृत करना पड़ता है, आपको ऑक्सीडाइज करना पड़ता है। ऑक्सीडाइज का मतलब आपको जो है उसका ऑक्सीडेशन करना पड़ता है, जलाना पड़ता है, तब जाके उसके अंदर से वो अशुद्धियाँ दूर होती हैं। इसमें भी इस बात का ध्यान रखा जाता है कि हमारा तापमान इतना ना पहुंचे जितना कि हमारा मेटल पिघलना शुरू हो जाए, इतना ना पहुंचे, है ना, ध्यान रखना कि इतना टेम्परेचर नहीं होना चाहिए कि मेटल पिघलना शुरू हो जाए। तो उसके मेल्टिंग पॉइंट से नीचे के तापमान तक ही हम क्या करेंगे, ये अशुद्धियों को ऑक्सीकृत कराएंगे। अब एक प्रोसेस होता है smelting. smelting क्या होता है, इस प्रक्रिया में धातु और कोक एवं flux की उपस्थिति में उसके द्रवणांक से ऊपर के ताप पर गर्म करते हैं, जिससे हमें शुद्ध धातु प्राप्त होती है। तो हमें शुद्ध धातु प्राप्त करने के लिए हमने calcination प्रोसेस लगा दिया। उसके बाद धातु क्या हो गया, धातु और अब आ गया pure, A L two O three की फॉर्म आ गई प्योर। जब A L two O three की प्योर फॉर्म आ चुकी है तो इसके अंदर डालते हैं धातु। इस प्रक्रिया में धातु कोक एवं flux की उपस्थिति में, तो कोक क्या होता है, कोक कार्बन होता है। flux क्या होता है, flux हमें हर मटेरियल के हिसाब से, हर और के हिसाब से अलग अलग डालने पड़ते हैं। तो flux वो होते हैं जो गंदगी को नीचे को बिठा देते हैं धातुमल के रूप में। तो flux डालेंगे, कोक डालेंगे और इसको बहुत तेजी से गर्म करेंगे, इतना गर्म करेंगे कि पूरा का पूरा पिघल जाए, तो है ना। तो इसके जो है बॉइलिंग पॉइंट्स है, क्या मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट से ऊपर के तापमान पर इसको गर्म करेंगे ताकि ये पिघल जाए और जिससे हमें क्या मिल जाए, शुद्ध धातु प्राप्त हो जाए। तो ये विधि कहलाती है smelting. अब इसके अंदर आती है एक सक्रियता श्रेणी। अब इस इस क्रियाशीलता, इसमें जो है धातुओं को जो रखा गया है ना, सक्रियता श्रेणी मतलब electro chemical series के बारे में आपने पढ़ रखा होगा थोड़ा बहुत, अगर नहीं पढ़ रखा तो कोई दिक्कत नहीं। हमने कुछ एटम्स को या फिर कुछ तत्वों को उनकी क्रियाशीलता के हिसाब से व्यवस्थित किया। तो जैसे कि आप लोगों को पता है पीरियोडिक टेबल की अगर बात की जाए तो पीरियोडिक टेबल में जो ए, फर्स्ट ए और फर्स्ट ए और सेकंड ए होता है, ये बहुत ही ज़्यादा क्रियाशील होते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा क्रियाशील होते हैं, इसमें वो तत्व ज़्यादा क्रियाशील होते हैं जो ऊपर की साइड में, जैसे कि लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, ये सब जो है बहुत ज़्यादा क्रियाशील हैं। तो हमने क्या किया है, इनकी क्रियाशीलता के हिसाब से बहुत सारे तत्व ले लिए, बहुत सारी metals ले लिए और उनकी क्रियाशीलता चेक की। तो क्रियाशीलता के क्रम में आपने जो है तत्वों को व्यवस्थित करना स्टार्ट कर दिया। अब दो तरह से व्यवस्थित कर सकते हो, या तो घटते हुए क्रम में लगाओ, सबसे ज्यादा क्रियाशीलता उससे कम क्रियाशीलता उससे कम क्रियाशीलता, या फिर आप इस तरह से लगाओ, सबसे कम क्रियाशीलता उससे ज्यादा क्रियाशीलता उससे ज्यादा उससे ज्यादा उससे ज्यादा और देन उससे ज्यादा। तो आपके पास दो तरीके हो सकते हैं। तो यहाँ भी हमने क्या किया है, कुछ इसी तरह से किया है। हमने धातुओं को जो है उनकी क्रियाशीलता के जो है घटते हुए क्रम में लिया है। तो धातुओं की, अब जैसे कि मैं आपको एक बात एक बात यहाँ क्लियर कर दूं, ये कुछ ही तत्वों को लेकर सक्रियता श्रेणी बनाई गई है, ये सारे तत्वों को लेकर नहीं बनाई गई है। अगर सारे तत्वों को लेकर अगर आप देखना चाहते हैं सारे तत्वों को लेकर किस तरह से बनेगी, तो मैं उसकी ट्रिक बहुत जल्दी अपलोड करने वाला हूँ। अभी फिलहाल इतने को समझ लीजिए।
तो इसमें बस आपको इतना अंदाजा लगाना है कि पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम ये एस ब्लॉक के हैं तो इनकी क्रियाशीलता बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा क्रियाशीलता होगी। अब देखो क्रियाशीलता थोड़ी सी कम हो गई और यहाँ देखो हाइड्रोजन के बाद तो क्रियाशीलता बहुत ही कम हो गई, इवन क्रियाशील नहीं है। अब देखिए क्या मरकरी कुदरती तापमान पर 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर क्रियाशीलता प्रदर्शित करती है? नहीं। क्या चांदी, सोना, सोने के तो सोने के तो आभूषण होते हैं और सिल्वर के भी आभूषण होते हैं, तो क्या वो रिएक्शन करते हैं? नहीं। अगर आप एक साल बाद देखोगे तो चांदी आपको वैसी ही दिखाई देगी जैसे आपने पहले खरीदी थी, और सोना भी आपको वैसे ही दिखाई देगा। तो क्या इन लोगों ने, क्या इन तत्वों ने क्रियाशीलता प्रदर्शित की? तो जवाब है नहीं। तो ये क्रियाशीलता प्रदर्शित कर देंगे। अगर सोडियम को आप हवा में रख दो एक मिनट के लिए, कुछ सेकंडों के लिए रख दोगे ना, तो सोडियम इतनी तेजी से विस्फोट करके जलेगी, बहुत तेजी से। तो इनकी क्रियाशीलता बहुत ही ज्यादा है। अब दिमाग में ये ना आ जाए कि यार सबसे ज्यादा क्रियाशीलता तो उनकी बताई थी, एल्यूमिनियम की सबसे ज्यादा, चांदी की सबसे ज्यादा होती है, कॉपर की सबसे ज्यादा होती है। तो दोस्तों वो मैंने वहाँ क्रियाशीलता नहीं बताई थी, वो मैंने चालकता बताई थी कि सबसे अच्छा चालक, चालक का मतलब होता है अपने अंदर से कलर करंट को पास करना। तो सबसे अच्छी तरीके से जो करंट को पास कर सकती है वो अपने अंदर से सोना कर सकती है, फिर चांदी कर सकती है, फिर तांबा कर सकती है। ठीक है, वो है अलग चीज और ये है अलग चीज। तो यहाँ क्रियाशीलता के हिसाब से रखा गया है। वैसे इसका मैं आपको बता देता हूँ, जो मैं सारे तत्वों की बात कर रहा था तो वो लिथियम से स्टार्ट होते हैं। लिक बा, लिक बा सर का ना मग अल, मग अल मन, मन जी क्रो आई कै कोनी स्टैनले हिकू, हिकुपेसी, हिकुपेसी पीटीएयू। तो इस तरह से पूरी देखो ये सक्रियता श्रेणी इतनी लंबी होती है, इसको मैं ट्रिक के थ्रू याद कराऊंगा तो और भी ज्यादा मजा आएगा। अभी तो फिलहाल इसको ओवरऑल ऐसा एक रफ व्यू समझा दिया गया है। तो इसमें से कुछ मेटल छांट छांट के ये बनाई गई है। अब ये सबसे कम क्रियाशीलता वाले तत्व हैं, ऊपर जो लिए गए हैं वो सबसे अधिक क्रियाशीलता वाले तत्व हैं जो बहुत ही ज्यादा क्रियाशीलता प्रदर्शित करते हैं। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टी देख लेते हैं। कार्बनिक अयस्क को निस्तापन द्वारा धातु ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है और धातु सल्फाइड को भर्जन द्वारा धातु ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है। तो आप यहाँ कुछ बातें इंपॉर्टेंट है, आप उनको देख लें। सक्रियता श्रेणी आपने समझ ली क्या होती है। देखो कार्बोनेट अयस्क होते हैं, कुछ कार्बोनेट अयस्क होते हैं जैसे सी ए सी ओ थ्री। तो कैल्शियम निकालने के लिए आपको उसका कार्बोनेट दूर करना पड़ेगा। तो कार्बोनेट, कार्बोनेट अयस्क जितने भी होते हैं उनको निस्तापन द्वारा calcination, calcination प्रोसेस क्या होता है ये मैं ऊपर बता चुका हूँ कि उसके अंदर से अशुद्धियां दूर करते हैं। तो धातु ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है, तो इसके अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएगा तो बचे, बचेगा क्या, सी ए ओ। धातु ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है और सल्फाइड अयस्क को ये तो कार्बोनेट अयस्क था। अब सल्फाइड अयस्क को, अब सल्फाइड अयस्क कैसे हो गया, जैसे कि कैल्शियम सल्फाइड हो गया, एसिड एस एस हो गया, सॉरी सी ए एस हो गया। तो सल्फाइड अयस्क को भर्जन द्वारा, भर्जन क्या होता है, roasting होती है, इसमें जो है गर्म करते हैं, गर्म करने के बाद ऑक्सीकृत कराते हैं अशुद्धियों को, द्वारा धातु ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है। तो जो सल्फाइड अयस्क होते हैं, आपको ध्यान रखना, सल्फाइड अयस्क में क्या करना, भर्जन लगानी है अभिक्रिया, भर्जन अभिक्रिया लगानी है, और कार्बोनेट अयस्क में कौन सी लगानी है, निस्तापन लगानी है, मतलब calcination. Calcination लगाने का मतलब यह है कि आपको वाष्पशील अशुद्धियाँ दूर करनी है, और सल्फाइड जहाँ होता है आपको वहां पर ऑक्सीकृत होने वाली अशुद्धियाँ दूर करनी है। तो कार्बोनेट के अंदर देखिए कार्बन डाइऑक्साइड एक ऐसी अशुद्धि है जो बाष्पशील हो सकती है, तो इसलिए यहाँ पर calcination यूज हुआ है, निस्तापन यूज हुआ है। आपको ज्यादा रटने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ समझना है। देखो अरे भाई देखो कैल्शियम कार्बोनेट है, सपोज दैट ये कैल्शियम कार्बोनेट है, तो कार्बोनेट के अंदर, कार्बोनेट के अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड निकाल सकते हो, तो आप क्या करोगे, आप calcination ही करोगे ना, जो बाष्पशील अशुद्धि दूर करने के लिए। और कैल्शियम सल्फाइड है, तो कैल्शियम सल्फाइड में सल्फाइड दूर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको जलाना पड़ेगा ताकि सल्फर डाइऑक्साइड के रूप में ये बाहर निकल जाए। तो बस ये आपको थोड़ा दिमाग लगाना। तो सल्फाइड अयस्क जो होते हैं उसमें भर्जन यूज करते हैं, जबकि कार्बोनेट अयस्क के अंदर हम जो करते हैं वो calcination यूज करते हैं। अब कुछ अगला पॉइंट ये है कि धातु ऑक्साइड, धातु ऑक्साइड मैं आपको बता चुका हूँ, जैसे कि सोडियम का ऑक्साइड Na2O हो गया तो ये धातु ऑक्साइड है, कैल्शियम का ऑक्साइड ये कोई हो गया, तो धातु लगा हुई धातु ऑक्साइड जब ऑक्सीजन लग जाती है तो इसको धातु ऑक्साइड बोलते हैं। तो धातु ऑक्साइडों को कार्बन, एल्यूमिनियम अथवा विद्युत अपघटनी अपचयन द्वारा धातु में अपचयित किया जाता है। तो धातु ऑक्साइड जो होते हैं उनमें जैसे कि कुछ ले लीजिए कार्बन, एल्यूमिनियम को जो है वैद्युत अपघट्य द्वारा, वैद्युत अपघट्य क्या होते हैं, ये एक तरह के लिक्विड सॉल्यूशन होते हैं, लिक्विड सॉल्यूशन जैसे कि NaCl का सॉल्यूशन ले लीजिए, तो ये लिक्विड सॉल्यूशन होते हैं जो अपने आयन में विभक्त रहते हैं पानी के अंदर। तो ये अलग-अलग प्रोसेस है। अब इसमें अगला आता है सोडियम, पोटेशियम तथा कैल्शियम धातुओं को उनके गलित क्लोराइड के विद्युत अपघटन द्वारा निष्कर्षित किया जाता है। अगर क्वेश्चन आ जाए कि सोडियम, पोटेशियम तथा कैल्शियम को कैसे आप बनाते हो, इनके अयस्कों में से इनको कैसे निकालते हो, तो सोडियम, पोटेशियम तथा कैल्शियम, तो ये ज़्यादा सक्रिय धातु में, तो इनको जो है वैद्युत अपघट्य के द्वारा तो दूर किया जाता है। जो ज़्यादा सक्रिय धातुएं होती हैं उन सभी धातुओं को वैद्युत अपघट्य विधि द्वारा उनमें से प्योर धातु निकाली जाती है। अब वैद्युत अपघट्य में क्या होता है भाई, देखो भाई इसमें एक सेल टाइप का बना लेते हैं, सेल टाइप का बना देते हैं, एक पर पॉजिटिव लगा देते हैं चार्ज और एक पर नेगेटिव लगा देते हैं, और यहाँ पर डाल देते हैं वैद्युत अपघट्य, और यहाँ पर डाल देते हैं अयस्क, अयस्कों का जलीय विलयन। अब उसमें क्या होता है, जो अयस्क आपको निकालना होता है तो वो एक तरफ चिपक जाता है, जब करंट पास कराते हैं तो, जब करंट पास कराते हैं तो वो एक तरफ चिपक जाता है और दूसरी तरफ दूसरा चिपक जाता है। तो इस तरह से आपको ये जो है प्योर धातु मिल जाती है। तो इसके अलग-अलग प्रोसेस हैं, बहुत लंबे हैं, ये मैं सिर्फ एक ओवरव्यू दे रहा हूँ ताकि आपको रटना ना पड़े, सिर्फ समझ में आ जाए। जो ज़्यादा क्रियाशील धातु होंगे उनको वैद्युत अपघट्य के द्वारा आपको क्या करना है, अलग करना है।
अब जैसे कि इसमें लिख रखा है गलित लवणों के विद्युत अपघटन के दौरान, लवण क्या होते हैं जो मैंने अभी बताया आपको, जैसे कि NaCl है, इनका जलीय विलयन होता है ना, तो वैद्युत अपघट्य के दौरान शुद्ध धातु कैथोड पर बनती है। कैथोड क्या होता है? कैथोड कैथोड निगेटिव वाला सिरा होता है। तो आपको ये ध्यान रखना है, जैसे कि मैंने अभी बताया था आपको ये, तो इसमें जो निगेटिव वाला सिरा होगा जिस पर हमने धातु चिपकाई थी, तो दो वो निगेटिव वाला सिरा होगा जिस पर धातु चिपकेगी, प्लस वाले सिरे पर नहीं चिपकेगी। इसका अपना प्रोसेस होता है। अरे भाई प्रोसेस यहाँ इसलिए होगा कि भाई एक जगह तो होता है ऑक्सीडेशन, दूसरी जगह होता है रिडक्शन, है ना। एक जगह ऑक्सीकृत होती है चीजें और दूसरी तरफ होती हैं अपचयित। तो जहाँ पर ऑक्सीडेशन होता है वहां पर कुछ और, जहाँ पर अपचयन होता है वहां पर कुछ और। तो निगेटिव वाले सिरे पर आ जाती हैं धातुएं, क्योंकि धातुएं जो होती है उन पर पॉजिटिव चार्ज होता है, तो वो निगेटिव वाले सिरे पर चिपक जाती हैं जाकर के वैद्युत अपघट्य के अंदर। ठीक है, ये आपका पूरा हो गया। अब आता है संक्षारण किसको बोलते हैं, संक्षारण के बारे में देख लेते हैं कुछ। अब इस विधि में क्या होता है, संक्षारण में क्या होता है, संक्षारण को इंग्लिश में बोलते हैं कोरोजन। कोरोजन होता है क्या, कोरोजन में ये होता है जंग लगना एक कोरोजन है। कोरोजन मतलब आपके पास कोई प्योर चीज है उसके ऊपर वो गलनी शुरू हो जाए, ये कोरोजन है। उसके ऊपर धातुओं के ऑक्साइडों की परतें जमनी शुरू हो जाए, ये कोरोजन है। देखिए आपके पास अगर प्योर धातु की एक रोड है, जैसे कि सरिये रखे हुए होते हैं, सरिये मेटल की एक रोड होती है वो, अगर सरिया है और सरिया आपने हवा में रख दिया, ताज़ा सरिया बनाया आपने लोहे का, उसको हवा में रख दिया, तो एक हफ्ते बाद देखोगे कि उसके ऊपर पीले कलर की एक भूरी भूरी परत चढ़ गई। तो ये परत जो है ये इसको गलाना शुरू कर देगी, धीरे धीरे गलाना शुरू कर देगी, धीरे धीरे इसको क्या कर देगी, गलाना शुरू कर देगी। तो ये भूरे कलर की परत जो है ये है आयरन का ऑक्साइड Fe2O। ये क्या है, आयरन का oxide Fe2O3। तो ये आयरन का ऑक्साइड है। तो आयरन के ऑक्साइड क्या होती है, ये जंग होती है, जंग को आयरन का ऑक्साइड कहते हैं। इसके अंदर नमी भी होती है, तो इसलिए इसमें एक्स एच टू ओ लगा दिया जाता है। एक्स का मतलब है ये पानी के अणु, कितने पानी के अणु हैं, जैसे कि नीचे लिखा हुआ है, इसको फेरिसोफेरिक ऑक्साइड बोलते हैं। फेरिसोफेरिक ऑक्साइड जो होता है ये जंग का सूत्र होता है। अगर आपसे पूछेगा कि जंग का फॉर्मूला बताओ तो जंग ये है, जंग का फॉर्मूला ये है जो कि धातु ऑक्साइड बना देती है, जो कि एल्यूम जो, जो कि आयरन की शीट के ऊपर आयरन ऑक्साइड बनाती है। तो यह यह है जंग का फॉर्मूला, किस पर, आयरन का, आयरन के ऊपर जंग का फॉर्मूला। तो जंग आप समझ चुके हैं, जंग लगना ये एक कोरोजन है और ये एक केमिकल चेंज है, रासायनिक परिवर्तन है। इसमें रासायनिक परिवर्तन इसलिए है क्योंकि इसमें लोहे का भार जो है बढ़ जाता है। अगर जंग लग गया लोहे को तो उसका वजन पहले से बढ़ जाएगा। तो इन सब चीज़ों को रोकने के लिए, जंग लग, जंग लगने से बचाने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, लोहे पर ग्रीस लगा कर रखिए, उसके ऊपर यशद यशद लेपन कर दीजिए। ये नया टर्म है आपके लिए और मेरे लिए भी नया टर्म था, लेकिन मुझको इंग्लिश में पता था इसके बारे में। ये होता है electroplating. electroplating का मतलब क्या होता है, एक धातु की, एक धातु पर किसी दूसरे धातु को चढ़ाना, एक धातु के ऊपर किसी दूसरे धातु को चढ़ाना। जैसे कि अगर मेरे पास लोहा है, लोहे के ऊपर मैं जिंक की लेयर चढ़ा दूं तो ये कहलाएगा यशद लेपन, मतलब electroplating. electroplating इसी को कहते हैं। इससे क्या होता है, इसके अंदर जो धातु है, जो आयरन है, वो संरक्षित रहता है। ये और जिंक जो है, जिंक जिंक जो है उसके ऊपर जंग लगती नहीं है, आयरन के ऊपर लगती है। तो आयरन को हमने ढक दिया किससे, जिंक से, आप समझ रहे हैं, जस्ते से ढक दिया। तो ये कहलाएगा यशद लेपन, जैसे कि नीचे लिखा हुआ है। तो ये किस लिए किया जाता है, धातु को संरक्षित करने के लिए। आपको पता चल गया। अब देखिए, जैसे कि आयरन के ऊपर आयरन ऑक्साइड की लेयर चिपक गई थी, भूरे कलर की आयरन ऑक्साइड था, वो जंग थी जिसकी वजह से भारी हो गया था हमारा आयरन की शीट। तो उसी तरह से कॉपर के ऊपर भी जंग लग जाती है, चांदी के ऊपर भी जंग लगती है। तो कॉपर के ऊपर जो जंग लगती है वो होती है हल्के हल्के हरे कलर की होती है, और चांदी के ऊपर काले कलर की होती है। तो ये कॉपर के ऊपर जो लग, लगती है हरे कलर की जंग, तो कॉपर कार्बोनेट होता है, C C U C O three, C U C O three. तो कार्बोनेट की लेयर चिपक जाती है कॉपर के ऊपर, जिसकी वजह से हमें हरे कलर का कॉपर दिखाई देता है, हरे कलर की लेयर दिखाई देती है कॉपर के ऊपर जंग की। वो क्या करती है, वो पूरे कॉपर को धीरे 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 गलाना शुरू कर देती है और लास्ट में कॉपर को गला देती है। तो ये भी एक केमिकल चेंज है, केमिकल प्रोसेस है, जिसमें जो है कॉपर का वजन बढ़ जाता है। चलिए आगे चलते हैं। अब इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ कि तांबा को अगर वायु के अंदर रख दिया जाए तो इसके ऊपर कॉपर कार्बोनेट की लेयर चढ़ जाती है, कॉपर कार्बोनेट की लेयर चढ़ जाती है जो कि हरे कलर की होती है। और इसी तरह से अगर आपके पास सिल्वर है, सिल्वर को कुछ टाइम तक हवा में छोड़ दिया जाए तो ये काली हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि ये सल्फर से क्रिया करके, सिल्वर जो है, सिल्वर ये सल्फर से क्रिया करके, सल्फर जो होती है हवा के अंदर होती है, तो उसके अंदर क्या करती है, सिल्वर सल्फाइड बना लेती है, ए जी एफ बना, ए जी एस बना लेती है, silver sulphide, A G two S, क्योंकि सल्फाइड की दो होती है, सिल्वर की एक होती है, तो ए जी टू एस बना लेती है। ये, ये सल्फाइड कहाँ से आया? ये आया एच टू एस से। और एच टू एस जो होता है ये बहुत ही खतरनाक जो है, ये सबका मैक्सिमम जो कलर होते हैं, अगर हवा में कोई सी चीज़ रख दी जाए उसका कलर जो उड़ता है वो इस सल्फाइड की वजह से उड़ता है। ये एक तरह का ब्लीचिंग की तरह काम करता है सल्फाइड। किसकी तरह काम करता है? ब्लीचिंग की तरह। तो ये सल्फाइड ब्लीचिंग की तरह काम करता है और सबका रंग उड़ाने के काम में ये आता है। अगर आपको किसी चीज़ का कलर चेंज करना हो तो सल्फाइड एच टू एस गैस का यूज़ करना कतई ना भूलें। अब दोस्तों आता है धातु प्रदूषक। धातु प्रदूषक, धातु प्रदूषक से आप समझते होंगे तो कुछ धातु अच्छी भी होती हैं, लेकिन कुछ धातु बहुत ही ज़्यादा भयंकर होती हैं, मतलब खतरनाक होती हैं। कुछ धातुओं के पीने से, कुछ धातुओं को खाने से हमारे अंदर बहुत तगड़ी तगड़ी बीमारी हो सकती है। जैसे कि अगर कैडमियम और मरकरी को अगर आपने खा लिया धोखे से भी, तो आपके गुर्दों को ये पूरी तरह से खराब कर देगी। और लेड गुर्दों को भी खराब करती है, लीवर को भी खराब करती है, दिमाग को भी खराब करती है और पूरे के पूरे तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करती है। एक अकेली लेड, लेड देखने में कैसी होती है? रंगहीन होती है, इसका कोई रंग नहीं होता। और लेड अगर आपने पीनी शुरू कर दी है, अगर किसी भी तरह से आपके पेट में चली जाए लेड से दूषित पानी भी होते हैं, जो कुएं के अंदर पानी होते हैं या फिर कुछ नलों के अंदर। बुंदेलखंड के एरिया में क्या है, कुछ नलों के अंदर पिछली बार घटना आई थी सामने कि लेड, मरकरी, तरह तरह के प्रदूषक मेटल जो थे पानी के अंदर आने शुरू हो गए थे, जिससे वहाँ के लोग बीमार होने स्टार्ट हो गए थे। तो ये जो है बहुत ही खतरनाक है, गुर्दों को प्रभावित करती है, दिमाग को प्रभावित करती है, और पारा तो ऐसा है कि ये पूरी किडनी खराब कर देता है। तो ये कुछ metals हैं जो बहुत ही खतरनाक हैं आदमी के लिए, इन सब बचना चाहिए, आपको सतर्क रहना होगा। अब कुछ पढ़ लेते हैं, कुछ एक तरह से विविध पढ़ लेते हैं, मिसक्लीनियस पढ़ लेते हैं metals के बारे में। जैसे कि टंगस्टन का संकेत क्या होता है, डब्ल्यू होता है। पीरियोडिक टेबल के ये डी ब्लॉक के अंदर है, पूरी पीरियोडिक टेबल के ये डी ब्लॉक के अंदर है, ये एस ब्लॉक होगा, ये पी ब्लॉक होगा, ये डी ब्लॉक हो गया। तो इसके अंदर टंगस्टन कहीं यहाँ कहीं होगा। तो टंगस्टन सबसे ज्यादा, टंगस्टन का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होता, बॉइलिंग पॉइंट बीपी सबसे ज्यादा होता, मतलब बहुत आसानी से नहीं गलता है ये, बहुत मुश्किल से गलता है ये। अगर इसको गलाना शुरू करोगे तो बहुत ज़्यादा मुश्किल से गलेगा। इसका 3500 डिग्री सेंटीग्रेड इसका गलनांक होता है, बॉइलिंग पॉइंट होता है, या फिर आप इसको ये कहें मेल्टिंग पॉइंट। बहुत ज़्यादा टंगस्टन का बहुत ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट होता है। इसके इस मेल्टिंग पॉइंट की प्रॉपर्टी को हम यूज़ करते हैं बल्बों के अंदर। जो बल्बों के अंदर बल्बों के अंदर जो तंतु लगा हुआ होता है, इस तरह का तंतु जो लगा हुआ होता है वो टंगस्टन का ही लगा हुआ होता है। यहाँ इसका एग्जाम्पल देखने को मिलता है। ये किस लिए लिया हमने, क्योंकि ये जो है टंगस्टन, इसका बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा, तो ये आसानी से गलता नहीं है। और हम क्या करते हैं, बल्बों के अंदर से ऑक्सीजन गैस या फिर कोई इसके अंदर जितनी गैस है सब निकाल देते हैं बल्ब के अंदर से, क्योंकि ये अगर बल्ब के अंदर कोई गैस रही तो वो इसके साथ टंगस्टन के साथ रिएक्शन कर लेगी। तो इसलिए ऐसी गैस को भरा जाता है जो इस टंगस्टन के साथ रिएक्शन ना करे, जैसे कि नाइट्रोजन प्लस आर्गन का मिश्रण। ठीक है, आगे चलते हैं। और अगर भारत की बात की जाए कि भारत में सबसे ज़्यादा टंगस्टन कहाँ पैदा होता है, कहाँ पर निकलता है, तो भारत में सबसे ज़्यादा टंगस्टन निकलता है राजस्थान के अंदर, और वो भी है देगाना खान। तो देगाना खान के अंदर सबसे ज़्यादा टंगस्टन निकलता है। और अगला पॉइंट है, टंगस्टन तंतु के अपचयन को रोकने के लिए बिजली के बल्ब से हवा निकाल दी जाती है, ये मैं आपको समझा चुका हूँ। अब जिरकोनियम का क्या होता है, जेड आर होता है। जिरकोनियम धातु ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन दोनों में जलते हैं। अगर जिरकोनियम धातु को अगर आप ऑक्सीजन में लगा दोगे तो ये जलना शुरू कर देगी, और साथ में अगर नाइट्रोजन के अंदर डाल दोगे तो भी जलना स्टार्ट कर देगी। तो जिरकोनियम आपको याद रखना है, जिरकोनियम धातु जो है वो ऑक्सीजन और नाइट्रोजन दोनों में जलती है। ठीक है, अब आगे देखते हैं। अब एक जिरकोनियम का अयस्क है, जिरकोनियम का अयस्क है, इसका इंपॉर्टेंट नाम है, आप इसको याद कर लें, थोड़ा टफ हो सकता है, बेडिलेआइट नाम आपके लिए टफ हो सकता है, लेकिन आप याद कर लीजिए, बेडिलेआइट जिरकोनियम का अयस्क है। अयस्क किसको बोलते हैं? जिसके अंदर से हम धातु को निकालते हैं। ये ऐसे मिनरल होते हैं जिनके अंदर से हम धातु को निकालते हैं, अयस्क कहलाते हैं। ये हम पीछे पढ़ चुके हैं। तो बेडिलेआइट जो है, बेडिलेआइट ये जिरकोनियम का अयस्क है। आगे चलते हैं। न्यूट्रॉन को अवशोषित करने के गुणों के कारण जिरकोनियम, कैडमियम एवं बोरॉन का उपयोग नाभिकीय रिएक्टर में किया जाता है। तो जिरकोनियम, कैडमियम की रोड आपने सुना होगा, बोरॉन की रोड आपने सुना होगा। तो जिरकोनियम, कैडमियम और बोरॉन की रोड छड़ों का इस्तेमाल करते हैं नाभिकीय रिएक्टर में, ताकि न्यूट्रॉनों को ये मतलब अवशोषित कर सके। न्यूट्रॉनों को अवशोषित क्यों करते हैं नाभिकीय रिएक्टर में? ताकि हमारे पास एक श्रृंखला अभिक्रिया मिल सके नाभिकीय विखंडन की। अगर नाभिकीय विखंडन की श्रृंखला अभिक्रिया नहीं मिलेगी तो विस्फोट हो जाएगा बहुत बड़ा। तो जिरकोनियम, कैडमियम और बोरोन की रोड का हम इस्तेमाल करते हैं न्यूट्रॉन अवशोषण के रूप में नाभिकीय रिएक्टर में। अब एक ही है बेराइल, बेरिलियम धातु का मुख्य अयस्क है। ये इंपॉर्टेंट है, इसको मैं आपको इंपॉर्टेंट कहूंगा, इंपॉर्टेंट लगा दीजिए। बेराइल क्या है? बेराइल बेरिलियम धातु का मुख्य अयस्क है। अगर धातु अयस्क में से क्वेश्चन बनेगा तो बेराइल पर ध्यान रहिए, ध्यान रहेगा जरूर कि बेराइल जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बेराइल बेरिलियम का एक धातु अयस्क है, इसके अंदर से आपको बेरिलियम निकालनी होती है। आगे देखते हैं, फ्रांसियम एक रेडियो सक्रिय द्रव धातु है। देखिए पहली बात तो देख लेते हैं द्रव धातु, यहाँ इन्होंने दो यूज, दो वर्ड यूज करे, रेडियो सक्रिय और द्रव धातु। तो रेडियो सक्रिय जो होते हैं बहुत बड़े बड़े एटम होते हैं, बहुत बड़े एटम जो होते हैं वो रेडियो सक्रिय होते हैं। और द्रव धातु से ये तात्पर्य है कि जो धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है। तो पीरियोडिक टेबल में सीजियम तो बहुत मुलायम होती है, लेकिन फ्रांसियम द्रव धातु के रूप में यूज होती है, ये द्रव धातु है। और इसका, इसका एटॉमिक साइज बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, तो ये थोड़ा रेडियो सक्रिय भी है। तो फ्रांसियम एक रेडियो सक्रिय द्रव धातु है। कौन से ग्रुप में पाई जाती है ये? ये हाइड्रोजन फैमिली में पाई जाती है। Hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. Helena की रब से फरियाद में फरियाद आई है ना, फरियाद। अगर आपने पीरियोडिक टेबल याद नहीं कर रही है तो यार एक बार पीरियोडिक टेबल देख लो, मेरी ट्रिक बहुत अच्छी है, मैंने आप यही के लिए बनाई है वो, उसको देखें, याद कर लें, बहुत ही फायदा होने वाला। आगे देखते हैं स्टेनलेस सल्फाइड, जैसे कि S N S, S N S two को mosaic gold, mosaic gold कहते हैं। ये भी पूछा जा सकता है mosaic gold किसको बोलते हैं? एस एन एस टू को बोलते हैं mosaic gold. S N S two को क्या बोलते हैं? Mosaic gold. इसका प्रयोग पेंट के रूप में किया जाता है। टिन अपरूपता प्रदर्शित करता है। टिन एस एन, टिन क्या करता है? अपरूपता प्रदर्शित करता है। मैं बता चुका हूं आपको टिन अपर, अपरूपता प्रदर्शित कहाँ करता।
Carbon silicon germanium tin lead, carbon silicon germanium tin lead. Lead भी अपररूपता प्रदर्शित करता है, टिन भी अपररूपता प्रदर्शित करता है। हम देख चुके हैं लेड के ऑक्साइड और टिन के ऑक्साइड दोनों क्या थे, एलोट्रोप थे, उभयधर्मी थे, दोनों दोनों गुण प्रदर्शित करते थे। मैं आपको एक चीज और बता चुका हूँ, बो सी जी आर एन टी एंटी टेलुपो, मतलब जो इस तरह के यहाँ को निकल के जा रहे थे तत्व, वो सारे के सारे उभयधर्मी थे, मतलब मेटेलॉइड थे, जो धातु और अधातु दोनों की तरह बिहेव करते थे। तो टिन अपररूपता इसलिए प्रदर्शित करता है। अपररूपता देखिए दो चीजें होती हैं, एक होती है अपररूपता और एक होती है एलोट्रोपी। तो एलोट्रोपी अपररूप तो ये होते हैं कि एक से ज्यादा रूप पाए जाएं जिस चीज के, और एलोट्रोपी क्या होती है, एलोट्रोपी मतलब उभयधर्मी, जो दोनों गुण रखती हो। तो अपररूपता उभयधर्मी में थोड़ा डिफरेंस है। मैंने आपको उभयधर्मी के बारे में बताया, लेकिन ये अपररूपता प्रदर्शित भी करता है। लेकिन एक चीज और सबसे जबरदस्त चीज, ओस्मियम जो है, ओस्मियम, ओस्मियम सबसे भारी धातु है पीरियोडिक टेबल के अंदर, और प्लेटिनम सबसे ज्यादा कठोर है। क्या कहा मैंने, प्लेटिनम सबसे ज्यादा कठोर है, इसको मिटा देता हूं। प्लेटिनम सबसे ज्यादा कठोर धातु है और ओस्मियम सबसे ज्यादा भारी धातु है। ये दोनों ही डी ब्लॉक के तत्व हैं। आगे चलते हैं। बेरियम हाइड्रोक्साइड को बेराइट वाटर बोलते हैं। बेराइट वाटर क्या होता है, बेरियम, बेरियम हाइड्रोक्साइड, बेरियम। अब बेरियम कौन सी फैमिली में आता है, बेरियम आता है बेरिलियम फैमिली में, beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, radium. Barium यहाँ आता है, तो इन सबकी वैलेंसी दो होती है, तो ओ एच की वैलेंसी होती है, चार्ज होता है माइनस के वन, और बेरियम पे चार्ज होता है कितना, प्लस के टू, इसका माइनस के वन। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो क्या आएगा, बी ए ओ एच का होल टू तो ये आपको फॉर्मूला बनाना सिखा दिया। तो बेरियम हाइड्रोक्साइड क्या है, इसका बेरियम हाइड्रोक्साइड जो कहलाता है, का इसका सॉल्यूशन जो कहलाता है बेरियम हाइड्रोक्साइड, ये कहलाता है बेराइट वाटर। अब पढ़ते हैं बेरियम सल्फेट के बारे में। बेरियम सल्फेट क्या होता है, B A S O four, ये बेरियम सल्फेट है। सल्फेट का भी माइनस टू होता है, इसका प्लस टू होता है, इससे कट गया, ठीक है। बेरियम सल्फेट है। बेरियम सल्फेट का उपयोग बेरियम मील के रूप में उधर एक्सरे में होता है। देखिए थोड़ा आपको समझ नहीं आया होगा, लेकिन मैं बताता हूँ बेरियम सल्फेट का सबसे बड़ा उपयोग कहाँ है। सपोज दैट अगर आपको बॉडी के कुछ ऐसे पार्ट का एक्सरे लेना है जहां पर मांस ही मांस है, तो क्या होता है, मांस का एक्सरे नहीं आता। आपको पता हो तो मांस का एक्सरे नहीं आता है, हड्डियों का एक्सरे आता है। एक्सरे उस चीज का आता है पूरी बॉडी के अंदर जो एक्स किरणों को जाने से रोकता है। जैसे हड्डियां एक्स किरणों को जाने से रोकती हैं तो उनका एक्सरे आ जाता है। अब देखिए मांस जो है वो एक्सरे को अपने अंदर से पास करा देता, तो फिर ऐसी जगह का, ऐसी जगह का जैसे का मांस वगैरह है, इसका अगर हमें लेना हो तो कैसे लेंगे, इसका अगर एक्सरे लेना हो तो क्या लेंगे, तो पहले रोगी को जो है बेरियम सल्फेट पिला देते हैं ताकि बेरियम सल्फेट यहाँ का भर जाता है, तब इसका जो है एक्सरे लिया जाता है।
तो बेरियम सल्फेट जो है रोगियों को जो है इसलिए पिलाते हैं ताकि एक्स एक्सरे लिया जा सके उनका। ठीक है, आगे चलते हैं। अच्छा, आपने आतिशबाजी होती हुई देखी होगी अपने घर घर में या फिर पड़ोसी में, तो आपने देखा होगा जब वो आतिशबाजी होती है तो ऊपर ग्रीन कलर के पटाखे फूटते हैं। तो ये हरा रंग किसकी वजह से आता है? हरा रंग आता है बेरियम की वजह से। बेरियम की वजह से हरा रंग आता है, बेरियम की वजह से। जो आप फोड़ रहे हो उसके अंदर कहीं ना कहीं बेरियम यूज हो रहा है। और लाल कलर जो आता है वो किसकी वजह से आता है? स्ट्रॉन्शियम की वजह से आता है। ये दोनों ही बेरिलियम फैमिली के ग्रुप है, मैंने आपको बता चुका हूँ। Beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, radium. ठीक है, आगे देख लेते हैं। लिथियम सबसे हल्का धात्विक तत्व है, सबसे हल्का लिथियम धात्विक तत्व सबसे हल्का कैसा है? देखिए भाई, हाइड्रोजन के बाद लिथियम ही आता है। हाइड्रोजन सबसे हल्की गैस है तो लिथियम सबसे हल्का धातु है। हाइड्रोजन लिथियम से करके बना देता हूँ। लिथियम सबसे हल्का धात्विक तत्व है और सबसे प्रबल अपचायक है। अच्छा, अपचायक किसको बोलते हैं? जो दूसरे का अपचयन करते हैं। अपचायक किसको बोलते हैं? जो दूसरे का अपचयन करते हैं। अपचयन मतलब है दूसरे का अपचयन का मतलब यह है दूसरे को इलेक्ट्रॉन देते हैं और खुद इलेक्ट्रॉन निकालते हैं। अपचायक वो होते हैं जो अपना, अपने अंदर से इलेक्ट्रॉनों को निकालते हैं। जो अपने अंदर से इलेक्ट्रॉनों को निकालते हैं उनको अपचायक के साथ साथ ऑक्सी, वो उस अभिक्रिया को ऑक्सीकरण भी कहते हैं, है ना। तो जो अपचायक होते हैं वो अपना क्या कर लेते हैं? ऑक्सीकरण कर लेते हैं। जैसे कि अगर मैं लिथियम की बात करूं, लिथियम अपना क्या कर लेगा? लिथियम प्लस वन बना लेगा। तो अपने अंदर से एक इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद इसने ऐसा किया ना, तो ये क्या कहलाएगा? अपचायक कहलाएगा। तो ये सबसे प्रबल अपचायक है, हल्का धातु होने के बाद भी। मतलब दूसरे का क्या करता है? अपचयन करता है और खुद क्या करता है? अपचायक कहलाता है। और अगर अप, जो अपचायक होते हैं वो अपना क्या करते हैं? ऑक्सीडेशन करते हैं। अब आगे देख लेते हैं, चांदी, सोना, तांबा, प्लेटिनम, बिस्मथ अपने कम अभिक्रियाशीलता के कारण ये इस दुनिया में कुदरती तौर पर ऐसे ही मिल जाते हैं। देखो कॉपर ये ऐसे ही मिल जाता, इसके मतलब ज्यादा क्रियाशीलता नहीं है। प्लेटिनम ये भी ऐसे मिल जाता, सोना भी ऐसे मिल जाता, चांदी भी ऐसे ही मिल जाती है। बस आपको इनके थोड़ा बहुत प्रोसेस के थ्रू इनको साफ करना होता। तो इनकी क्रियाशीलता कम है, जिनकी क्रियाशीलता कम है वो ऐसे ही मिल जाते हैं। मैं आपको ये पहले पीछे बता चुका हूँ। कुछ उत्कृष्ट धातुएं हैं, कुछ उत्कृष्ट धातुएं हैं जैसे कि सोना हो गया, प्लेटिनम हो गया, सिल्वर हो गया, मरकरी हो गया, जो मैं अभी आपको ऊपर बता चुका हूँ। इसमें से बहुत सारी धातुएं जो है उत्कृष्ट धातुएं हैं जो नोबल, noble metal कहलाती है। बेचारी सीधी सादी मेटल noble metal कहलाती है, जिनका उपयोग हम आभूषण बनाने में भी करते हैं। आगे क्या है, धातुओं में सबसे अधिक आघात वर्धी है सोना है और चांदी। सोना और चांदी सबसे ज्यादा आघात भरते हैं। आघात भरते का मतलब क्या है, मेलिएबिलिटी सबसे ज्यादा है। आप इनको पीट पीट कर पीट पीट कर, अगर इतना सारा मेटल, इतना सारा सोना है तो आप इतनी बड़ी शीट बना सकते हैं पीट पीट कर। आपने देखा होगा चांदी की कुटाई जो होती है, तो चांदी की कुटाई में जो चांदी का बर्क होता है या फिर सोने का बर्क होता है, तो बहुत छोटा सा सोना या बहुत छोटी सी चांदी रखी जाती है, उसे पीट पीट कर पीट पीट कर बहुत बड़ा बर्क बना दिया जाता है।
तो ये जो है बहुत ही ज़्यादा आघात वर्ध्य है, मतलब मेलिएबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है सोने और चांदी की। आगे देखते हैं, पारा व लोहा विद्युत धारा के प्रवाह में अपेक्षाकृत अधिक प्रतिरोध उत्पन्न करते हैं। कौन लगाते हैं? पारा व लोहा। तो लोहा जो होता है विद्युत धारा के मार्ग में अवरोध लगाता है। चांदी और तांबा विद्युत धारा का सर्वोत्तम चालक है, मैं आपको पहले बता चुका हूँ, चांदी, तांबा, फिर उसके बाद क्या था हमारे पास? एल्यूमिनियम। आगे चलते हैं, कार्नेलाइट का रासायनिक नाम पोटेशियम यूरेनिल बेंटेट होता है। कार्नोटाइट का नाम क्या नाम होता है? कार्नोटाइट का रासायनिक नाम पोटेशियम यूरेनिल बेंटेट बेंडेट होता है। तो ये इतना लंबा चौड़ा नाम है पोटेशियम यूरेनिल बेंटेट, इतना इंपॉर्टेंट नहीं मानूंगा मैं इसको, लेकिन फिर भी आपको याद करना है। कार्नोटाइट। कैंसर रोग के इलाज में कोबाल्ट के समस्थानिक का उपयोग किया जाता है। कोबाल्ट के समस्थानिक का ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कैंसर के, कैंसर रोगी के इलाज के लिए कोबाल्ट के समस्थानिक का यूज करते हैं। कोबाल्ट के समस्थानिक, कोबाल्ट का फॉर्मूला होता है सी ओ, कोबाल्ट, तो इसके समस्थानिकों का यूज करते हैं। सोडियम पर ऑक्साइड, अब देखिए सोडियम पर ऑक्साइड क्या होता है। सोडियम पर ऑक्साइड का फॉर्मूला होता है एन ए ओ। सोडियम परऑक्साइड का उपयोग पनडुब्बी जहाजों तथा अस्पताल आदि की बंद हवा को शुद्ध करने में होता है। तो सोडियम परऑक्साइड का उपयोग कहाँ होता है? हवा को शुद्ध करने के लिए। जिनका इसका ग्रीनोकाइट, ग्रीनोकाइट से हम कैडमियम को बनाते हैं, या फिर आप ये कहें कि कैडमियम प्राप्त करते हैं बहुत सारे केमिकल प्रोसेस के बाद। और कैडमियम का सबसे बड़ा उपयोग कहाँ है, अभी पीछे बता चुका हूँ कि ये नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉनों को मंद करने के लिए यूज किया जाता है और निम्न गल-, गलनांक की मिश्र धातु बनाने में भी इसका उपयोग होता है। अच्छा, पीरियोडिक टेबल के अंदर एक लैंथेनाइड सीरीज है और एक है एक्टिनाइड सीरीज। एक लैंथेनाइड सीरीज है और एक एक्टिनाइड सीरीज है। जो एक्टिनाइड सीरीज है, ये सारे के सारे एक्टिनाइड सीरीज के तत्व जो हैं, ये सारे के सारे क्या हैं, रेडियो सक्रिय तत्व हैं, मतलब रेडियो एक्टिव तत्व हैं। आगे देख लेते हैं, जो एफिल टावर है भाई, एफिल टावर है, तो एफिल टावर का जो आधार बनाया गया है वो steel का बनाया गया, जो आधार बनाया गया उसका steel का बनाया गया और steel और सीमेंट का उपयोग किया गया है। थुलियम का संकेत टी एम होता है, टी एम। ये संकेत क्यों आ गया यहाँ, क्योंकि संकेत ये जो है ना रेयर संकेत है, बहुत कम यूज होता है, तो इसलिए आपको पता नहीं होगा। थुलियम का संकेत क्या होता है, टी एम होता है। और एक सबसे अच्छा क्वेश्चन कि रेडियम की जो खोज की थी, पहली बात तो मैडम मैडम क्यूरी ने की थी रेडियम की खोज। तो रेडियम की खोज के ऊपर मैडम क्यूरी को नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। और इन्होंने ये रेडियम की खोज जो की थी वो pitchblende एक पदार्थ से की थी जिसके अंदर बेंजीन वगैरह थी। तो pitchblende के बहुत सारे अमाउंट में थोड़ा सा रेडियम निकाला था, तो इसके ऊपर इन्हें नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। रेडियम की खोज की थी मैडम क्यूरी ने। और वायुयान के निर्माण में पैलेडियम धातु यूज करते हैं क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा मजबूत होती है। गैलियम धातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है।
Gallium, boron, aluminium, gallium, boron, aluminium, gallium, indium, thallium. मैंने इसको याद करा रखा पीरियोडिक टेबल को। क्या बैंगन, आलू, गाजर, इन थैला। तो गैलियम जो है ये द्रव अवस्था में पाई जाती है। द्रव अवस्था में जो पाई जाने वाली धातु में है, एक तो फ्रांसियम है, सीजियम है, गैलियम है और मरकरी है, ये धातु में है। और अधातु कौन सी है? सिर्फ एक ही अधातु है, वो है ब्रोमीन, जो कि द्रव अवस्था में पाई जाती है। आप इनको नोट कर लें, कहीं नहीं मिलेगा आपको ये। आगे चलते हैं। गैलियम धातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है, ये पॉइंट हो चुका है डिस्कस। अब देखते हैं सेलेनियम धातु का उपयोग फोटो इलेक्ट्रिक सेल के अंदर किया जाता है। किसका? सेलेनियम का। सेलेनियम का फॉर्मूला क्या होता है? ऐसी। ऑक्सीजन फैमिली की में आती है oxygen sulphur selenium, oxygen sulphur selenium tellurium polonium, है ना। ओ स्टाइल से टी पो, ये भी मैंने आपको याद करा रखा ट्रिक्स है। तो सेलेनियम धातु का उपयोग कहाँ होता है? फोटो इलेक्ट्रिक सेल के अंदर। अब देखिए सेलेनियम का धातु का उपयोग वहां क्यों हुआ? क्योंकि सेलेन, सेलेनियम धातु जो है ये एक तरह का अर्धचालक है। कैसा चालक है? अर्ध चालक। अर्धचालक को इंग्लिश में बोलते हैं सेमी कंडक्टर। तो सेमी कंडक्टर वो होते हैं जो कभी-कभी हाई, ज़्यादा, ज़्यादा तापमान पर कंडक्टर की तरह शो होते हैं और कम तापमान पर ये एक तरह के इंसुलेटर की तरह होते हैं, मतलब धातु अपने अंदर से करंट पास नहीं करने देते हैं। तो ये था सेलेनियम धातु का उपयोग फोटो इलेक्ट्रिक सेल। लेकिन फोटो इलेक्ट्रिक सेल क्या होता है? जो आपने देखा होगा घरों के ऊपर जो लगी हुई होती है, प्लेटें लगी हुई होती हैं, सोलर लाइटें लगी हुई होती हैं, बैटरी लगा देते हैं आप, तो सोलर लाइट जो होती हैं जिसके ऊपर सूरज की रोशनी आगे पड़ती है, बैटरी चार्ज होती है, तो वो सोलर लाइट के जो होता है वो उसे बोलते हैं वैद्युत सेल, फोटो इलेक्ट्रिक सेल। तो फोटो इलेक्ट्रिक सेल के अंदर जो धातु यूज करते हैं हम वो करते हैं सेलेनियम। सेलेनियम धातु का उपयोग करते हैं क्योंकि ये एक सेमीकंडक्टर है। अब cytocrome के में लोहा उपस्थित होता है, तो cytocrome जो है, cytocrome मटेरियल के अंदर क्या पाया जाता है? लोहा। एक अगला zeolite का उपयोग जल को मृदु बनाने में किया जाता है। zeolite का उपयोग, zeolite आपने पढ़ रखा होगा, एन ए टू जेड इसका फॉर्मूला होता है, N A to Z, Z का एक बहुत लंबा सा फॉर्मूला होता है, N A two L two S I two O six, इस तरह का कोई लंबा सा फॉर्मूला होता है। तो एन ए टू जेड जो है पानी को क्या करती है? मृदु बनाती है। मृदु मतलब क्या होता है? इसके अंदर से हार्डनेस जो होती है पानी की वो दूर कर देती है, मृदु बना देती है। अच्छा ठीक है, अब इसके बाद देखते हैं टिन जो है अपरूपता प्रदर्शित करता है। जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ, टिन के नीचे आता है लेड, तो लेड और टिन ये दोनों ही क्या करते हैं? अपरूपता प्रदर्शित करते हैं। ये भी पीछे बता चुका हूं मैं क्यों करते हैं ये। अब देखते हैं अधिकांश संक्रमण तत्व transition elements कौन से होते हैं? डी ब्लॉक के होते हैं और उनके यौगिक रंगीन होते हैं। जो रंगीन होते हैं वो क्यों होते हैं, इसका रीजन, रंगीन होने का रीजन क्या होता है? क्योंकि उनके अंदर ट्रांजिशन होता है। जो उनके अंदर जो ऑर्बिट होते हैं ना इलेक्ट्रॉनों की, इलेक्ट्रॉन जो है वो ऊपर वाली कक्षाओं में से नीचे वाली कक्षाओं में लगातार आते जाते रहते हैं, इसकी वजह से रंग आना शुरू हो जाता हो।
तो ध्यान रहे, संक्रमण धातु जो होते हैं उनके यौगिक ज्यादातर रंगीन होते हैं, 99%। आगे देख लेते हैं पोटेशियम कार-, कार्बोनेट। पोटेशियम कार्बोनेट का फॉर्मूला ये है, इसको पर्ल ऐश के नाम से जाना जाता है। पर्ल ऐश, मोती की राख, पर्ल ऐश के नाम से जाना जाता है पोटेशियम कार्बोनेट को, के टू सी ओ थ्री को। आगे चलते हैं, नाइक्रोम। नाइक्रोम के बारे में आप समझते हैं ये क्या है, एक तरह की नाइक्रोम मिश्र धातु है। ये किस चीज से बनाई जाती है? निकिल, क्रोमियम और आयरन का मिश्र धातु है। निकिल का फॉर्मूला क्या होता है? निकिल का एन आई होता है, क्रोमियम का सी आई होता है और आयरन का एफ ई होता है। नी करफी, नी करफी, इसका क्या होता है? नाइक्रोम, नाइक्रोम। देखो आप ऐसे भी याद कर सकते हो, नाइक्रोम, बस इसकी जगह एफ ही है यहाँ। तो नाइक्रोम के अंदर क्या होता है? निकिल, क्रोमियम और आयरन होता है। इन तीनों को धातु को मिला दीजिए, बन जाएगा आपका नाइक्रोम। नाइक्रोम का यूज कहाँ करते हैं? जो आपके पास पहले इलेक्ट्रिक प्रेस आती थी, स्त्री आती थी, प्रेस, प्रेस जो होती है, कपड़ों प्रेस जो करते हैं, उस प्रेस के अंदर जो, जो वो होता है, अंदर जो एलिमेंट होता है वो नाइक्रोम का होता है। वो जो हीटर वगैरह होते हैं, हीटर, हीटर के अंदर जो वायर लगा हुआ रहता है वो भी नाइक्रोम का ही लगा हुआ रहता है। नाइक्रोम का क्यों लगाते हैं? क्योंकि इसका गलनांक बहुत ज़्यादा होता है। आगे देखते हैं, क्रोमिक अम्ल का रासायनिक नाम क्रोमियम ट्राईऑक्साइड है। तो क्रोमिक अम्ल जो होता है, क्रोमियम ट्राईऑक्साइड सी आर ओ थ्री को बोलते हैं क्रोमिक अम्ल। आगे देखते हैं, ब्रिटेनिया धातु एंटीमनी तथा तांबे का मिश्र धातु है। तो ब्रिटेनिया धातु किसका, किसका मिश्र धातु है? एंटीमनी, इसका फॉर्मूला एस बी और टिन मतलब एस एन का मिश्र धातु है। अब बारूद देख लेते हैं। बारूद मतलब 75% पोटेशियम नाइट्रेट होता है, उसके अंदर गंधक होता है और चारकोल तथा अन्य पदार्थों का मिश्रण होता है, लेकिन सबसे ज्यादा पोटेशियम नाइट्रेट होता है जो कि विस्फोटक की तरह काम करता है। पोटेशियम नाइट्रेट, इसको शोरे का अम्ल भी बोलते हैं। पोटेशियम नाइट्रेट क्या होता है? ये शोरे का, शोरे का अम्ल। तो ध्यान रहे, शोरा भी बोलते हैं पोटेशियम नाइट्रेट को। तो शोरे का सूत्र क्या है? पोटेशियम नाइट्रेट। और Babbitt metals किसके बोलते हैं? Babbitt metals के अंदर 89% होती है टिन, 9% होती है एंटीमनी और 2% होता है कॉपर। तो टिन, एंटीमनी और कॉपर को मिलाकर बनाते हैं बैबिट धातु। अब और आगे वो चलते हैं, थोड़ा बेसिक और पढ़ लेते हैं। फर्स्ट ए ग्रुप के तत्व जो कहलाते हैं क्षार धातु कहलाते हैं, जबकि सेकंड ए ग्रुप के तत्व कहलाते हैं क्षारीय मृदा धातु। पहले ग्रुप के एल्कली metals, दूसरे के एल्कलाइन अर्थ metals. ये फर्स्ट और सेकंड ए ग्रुप के बारे में तो मैं बहुत जिक्र कर चुका हूँ। और जो इनके हाइड्रोक्साइड होते हैं वो कैसे होते हैं? क्षारीय हाइड्रोक्साइड होते हैं, मतलब बेसिक हाइड्रोक्साइड होते हैं।
ठीक है, आगे देखते हैं। टाइटेनियम को टाइटेनियम को strategic metals कहते हैं क्योंकि इसका उपयोग रक्षा उत्पादन में होता है। तो टाइटेनियम धातु जो होती है, जो बड़े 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 वेपन्स होते हैं, जैसे कि मिसाइल होती है, तो वो टाइटेनियम धातु की बनाई जाती है क्योंकि ये जो है बहुत ही ज़्यादा मजबूत होती है, इसका उपयोग किया जाता है रक्षा उत्पादन में। जैसे ये लिखा हुआ है, यह इस्पात के बराबर मजबूत लेकिन भार में भार में उसका आधा होता है। इस्पात के बराबर तो मजबूत होता है, लेकिन ये क्या होता है, वजन में हल्का होता है, तो इसलिए टाइटेनियम के जो है गोले बनाए जाते हैं। आगे देखते हैं, फ्लैश बल्बों में नाइट्रोजन गैस के वायुमंडल में मैग्नीशियम का तार रखा रहता है। फ्लैश बल्ब जो होते हैं उसमें नाइट्रोजन गैस के, तो नाइट्रोजन गैस होता है और साथ में मैग्नीशियम का तार होता है फ्लैश बल्बों के अंदर। ये मैंने नहीं देखे, बस मुझे पता है थोड़ा बहुत। फ्लैश बल्बों के अंदर जो होता है मैग्नीशियम का तार लगा हुआ होता है और इसके चारों तरफ जो होती है नाइट्रोजन गैस होती है। आगे देखते हैं, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड कपड़ों का अध्यय उदाय बनाने में तथा जलरोधी कपड़े तैयार करने में उपयोग किया जाता है। तो aluminium hydroxide, aluminium hydroxide A L O H का होल थ्राइस, तो ऐसे कपड़े जिनमें से पानी पास ना हो सके, उदाइये बनाने में या जलरोधी कपड़े बनाने में इसका उपयोग किया जाता है एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड का। ए एल ओ एच का होल थ्राइस इसका फॉर्मूला होता है, क्योंकि एल्यूमिनियम की वैलेंसी तीन होती है, हाइड्रोक्साइड की होती है माइनस का वन चार्ज। आगे देखते हैं कैल्शियम कार्बाइड, कैल्शियम कार्बाइड क्या होता है, सी ए टू सी, ये कैल्शियम कार्बाइड हो गया जो कि बहुत ज़्यादा मजबूत होता है। कैल्शियम कार्बाइड पर जल की प्रतिक्रिया से एसिटिलीन गैस उत्पन्न होती है, वेरी इंपॉर्टेंट, इस पर इंपॉर्टेंट लगा दीजिए। यह है एसिटिलीन गैस का उत्पादन। तो कैल्शियम कार्बाइड पर जल की प्रतिक्रिया, क्योंकि कैल्शियम कार्बाइड जो होता है बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है, जैसे इस पर पानी डालते हैं तो एसिटिलीन गैस बनना स्टार्ट हो जाती है। तो कैल्शियम कार्बाइड पर पानी की अभिक्रिया से एसिटिलीन गैस का उत्पादन होना शुरू हो जाता है। आगे देखते हैं पिटवा लोहा, wrought iron के बारे में आपको पता ही होगा। पिटवा लोहा में कार्बन की मात्रा सबसे कम होती है, पिटवे लोहे में कार्बन की मात्रा सबसे कम होती है। इसके बाद इसके अंदर हम कार्बन की मात्रा बढ़ा करके हम इसको बदल देते हैं, लेकिन पिटवा लोहा जो होता है, wrought iron जो होता है, शुरुआत में तो यही आयरन बनता है, इसके अंदर कार्बन की मात्रा सबसे कम होती है। आगे देखते हैं आयरन थ्री ऑक्साइड मतलब एफ टू ओ थ्री के साथ एल्यूमिनियम की अभिक्रिया का उपयोग रेल की पटरी एवं मशीनी पुर्जों की दरारों को जोड़ने के लिए किया जाता है। इस अभिक्रिया को थर्मिट अभिक्रिया बोलते हैं। तो आपसे ये पूछा जाएगा थर्मिट कहाँ यूज होती है? ट्रेन की पटरी को जोड़ने के लिए थर्मिट यूज होती है। उसमें क्या यूज करते हैं? उसमें करते हैं आयरन का ऑक्साइड, आयरन के ऑक्साइड के साथ एल्यूमिनियम की अभिक्रिया। तो वो जो है दरारें भरने के लिए यूज करती है। कहीं से पटरी चटक जाती है तो वहां पर थर्मिट अभिक्रिया के थ्रू एल्यूमिनियम और आयरन का ऑक्साइड भर देते हैं।
अब अगला पॉइंट क्या है? शरीर में शरीर में लोहे की कमी से एनीमी, एनीमिया, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आईएमपी है। एनीमिया किसकी कमी से होता है? तो एनीमिया होता है लोहे की कमी से, आयरन की कमी से एनीमिया, एनीमिया होता है। तो शरीर में लोहे की कमी से एनीमिया तथा अधिकता से लोहमयता मतलब लोहमयता हो जाती है, मतलब आयरन की मात्रा अगर ज़्यादा हो जाए तो लोहमयता हो जाएगी, लोहमयता हो जाएगी, और अगर कम हो जाए तो एनीमिया हो जाएगा। तो लोहे की मात्रा को भी आपको मैनेज करना है, आपको सेब खाना पड़ेगा अगर लोहा कम है आपके अंदर तो। अफ्रीका के बांटू आदिवासियों में लोह में लोहमयता साइड साइड्रियोसिस रोग पाया जाता है। तो साइड्रियोसिस, साइड्रियोसिस रोग कहाँ पाया जाता है? ये पाया जाता है बांटुआ, जो अफ्रीका की प्रजाति है, आदिवासी प्रजाति है, उसमें लोहे की मात्रा, उनके अंदर लोहे की मात्रा कम होती है, इसलिए वहाँ लोहमयता ज़्यादा पाई जाती है। साइड्रोसिस ऐसे उनमें लोहे का बर्तन में बियर सेवन करने के कारण होता है। सॉरी, लोहमयता के मैं थोड़ा उल्टा बताया गया शायद। लोहमयता उनके अंदर क्यों हो जाती है? क्योंकि वो जो है लोहा, लोहा उनके अंदर ज़्यादा पहुंच जाता है, लोहे की मात्रा उनके अंदर ज़्यादा पहुंच जाती है, साइड्रियोसिस हो जाता है क्योंकि उनके अंदर लोहे की मात्रा ज़्यादा हो जाती है। अब वो लोहे की मात्रा ज़्यादा कैसे हुई? वो इसलिए हुई क्योंकि वो हर चीज़ लोहे से ही यूज़ करते हैं। पानी भी पीते हैं तो लोहे के बर्तन में, खाना खाते हैं तो लोहे के बर्तन में, खाना बनाते हैं तो लोहे के बर्तन में, हर चीज़ उनकी लोहे के बर्तन में चलती है, तो इसलिए उन्हें साइड्रियोसिस हो गया, साइडियोरोसिस हो गया। तो आदिवासियों के अंदर साइड्रियोसिस हो गया, ये अफ्रीका के अंदर जो प्रजाति है उसके अंदर। तो आपको इसके अंदर कई पॉइंट मिल गए जो कि अच्छे पॉइंट हैं। अगर आयरन की कमी हो जाए तो आपके अंदर एनीमिया हो जाएगा। एनीमिया क्या होता है? खून की कमी को बोलते हैं। खून की कमी को जो हीमोग्लोबिन होता है वो घटने लगता है, तो खून की कमी होने लगती है लोहे की कमी से। और अगर अधिकता हो जाए तो क्या होता है? साइड्रियोसिस हो जाता है, लोहमयता हो जाती है, लोहे की कमी, लोहे की भरपूर मात्रा हो जाने से बॉडी के अंदर। आगे देखते हैं, मानव शरीर में खासकर यकृत में जो कि सिरोसिस का एक कारण है, तांबे की मात्रा में वृद्धि होने पर विल्सन रोग हो जाता है। तो पहली बात तो यकृत के अंदर सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? सिरोसिस पाया जाता है, ये कोई बायोलॉजिकल कंपाउंड है। अब उसमें क्या होता है, तांबे की मात्रा की अगर वृद्धि हो जाए, लीवर के अंदर अगर तांबे की मात्रा की वृद्धि हो जाए तो विल्सन रोग हो जाता है। क्वेश्चन ये पूछा जाएगा विल्सन रोग किसकी वजह से होता है? वो होता है तांबे की मात्रा की वजह से। ठीक है, लीवर के अंदर अगर तांबे की मात्रा ज्यादा हो जाए तो क्या हो जाएगा, आपको विल्सन रोग हो जाएगा। और अगर कॉपर की मात्रा ज्यादा हो रही है, मतलब यही तो विल्सन हो गया। अगर आयरन की मात्रा ज्यादा हो गई तो क्या हो जाएगा, साइट्रियोसिस हो जाएगा, मतलब लोहमयता हो जाएगी। और अगर आयरन की मात्रा कम हो जाए तो क्या हो जाएगा, आपको एनीमिया हो जाएगा। तो ये सारे ही रोग आपको याद रखने हैं। आगे चलते हैं। अब इसमें क्या दे रखा है, टिन की अधिक मात्रा युक्त कांसे को श्वेत कांसा कहते हैं। पहले कांसा समझ लेते हैं, कांसा किसको बोलते हैं। एक होता है brass, तो एक होता है bronze. तो bronze जो होता है उसको बोलते हैं कांसा, brass होता है पीतल। Brass में क्या होता है, कॉपर के साथ जिंक मिली हुई होती है, इसमें कॉपर नाइन्टी परसेंट रहता है और जिंक टेन परसेंट रहती है। लेकिन अगर कॉपर के साथ टिन मिला दी जाए, कॉपर के साथ टिन मिला दी जाए तो बन जाता है कांसा। तो कांसा क्या होता है, कॉपर और टिन का एक क्या होता है, मिश्र धातु होता है। तो कांसे, अब सफेद श्वेत कांसे किसको कहेंगे, अगर कांसे की मात्रा, अगर सॉरी टिन की मात्रा को बढ़ा दिया जाए, बहुत ज्यादा कर दिया जाए, तो ये जो bronze बनेगी इसको बोलेंगे श्वेत कांसा। आगे अब देखते हैं, जिंक फास्फाइड का उपयोग चूहा विष के रूप में होता है। चूहों को मारने के लिए, चूहों को मारने के लिए जिंक फास्फाइड का उपयोग करते हैं। जिंक फास्फाइड मतलब होता है ये जिंक फास्फाइड ZnP जो होता है यूज किया जाता है चूहा विष के रूप में। आगे देखते हैं, लकड़ी की वस्तुओं को कीड़े से बचाने के लिए उस पर zinc chloride, zinc chloride Z N C L two, Z N C L two का उपयोग करते हैं। उसका लेपन कर देते हैं, जिसकी वजह से जो है सारे के सारे कीड़े मर जाते हैं अंदर ही। आगे देखते हैं, जिंक ऑक्साइड को जस्ते का फूल कहते हैं, फ्लावर ऑफ जस्ता कहते हैं किसको, जिंक ऑक्साइड को। जिंक ऑक्साइड मतलब जेड एन ओ को जस्ते का फूल कहते हैं। इसका वाइट, इसका वाइट अथवा चाइनीज वाइट के नाम से भी जाना जाता है। चाइनीज वाइट का अगर फॉर्मूला आ जाए कि चाइनीज वाइट का फॉर्मूला क्या है, तो उसका फॉर्मूला क्या है, जिंक ऑक्साइड को ही चाइनीज वाइट बोलते हैं या वाइट बोलते हैं। ये सफेद पेंटों में प्रयोग किया जाता है। इसका उपयोग मरहम तथा चेहरे के क्रीम बनाने में भी किया जाता है। आगे देखते हैं, सिल्वर क्लोराइड को हॉर्न सिल्वर बोलते हैं। सिल्वर क्लोराइड का फॉर्मूला क्या होता है, ए जी सी एल। तो सिल्वर क्लोराइड को बोलते हैं हॉर्न सिल्वर। इसका उपयोग फोटोक्रोमेटिक कांच बनाने में, दो कांचों के अलग अलग टाइप होते हैं, तो एक होता है फोटोक्रोमेटिक कांच बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है सिल्वर क्लोराइड का। इसको हॉर्न सिल्वर भी कहते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट इसके अंदर ये है कि सिल्वर आयोडाइड का उपयोग जो है कृत्रिम वर्षा के रूप में किया जाता है। अगर आपको आर्टिफिशियल रेन करानी है, कृत्रिम वर्षा करानी है, तो आपको सिल्वर आयोडाइड डालना पड़ेगा। तो सिल्वर क्लोराइड का प्रयोग कहाँ किया गया है, फोटोक्रोमेटिक कांच बनाने में, और सिल्वर आयोडाइड का किया गया है कृत्रिम वर्षा में। सिल्वर क्लोराइड को बोलते हैं हॉर्न सिल्वर। आगे चलते हैं, सिल्वर नाइट्रेट का उपयोग निशान लगाने वाली स्याही में किया जाता है। जब आप लोग बोटिंग करते हो तो बोटिंग करने के बाद जो बोटिंग मास्टर राइटर वो होते हैं वो आपके ऊपर एक स्याही लगाते हैं, आपके हाथ पर स्याही लगाते हैं। तो वो स्याही जो होती है पहले नीली कल-, नीली कलर की होती है, फिर कुछ देर बाद वो मरहून कलर की हो जाती है। तो वो जो है सिल्वर नाइट्रेट की लगाते हैं, सिल्वर नाइट्रेट की स्याही लगाते हैं, जो कि हवा के अंदर जो है ना, वो हवा के अंदर, हवा के अं-, हवा के, हवा के साथ रिएक्शन करके और सूरज की रोशनी के साथ रिएक्शन करके अपघटित हो जाती है। तो वो बदल जाती है ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके और सूरज की उपस्थिति में, सूरज की रोशनी की उपस्थिति में। इसलिए जैसे ही आप धूप में करते हो तो उसकी सब कुछ चेंज हो जाती है, उसका कलर चेंज हो जाता है।
अब आगे क्या है, चांदी के चम्मच में दोस्तों आपने देखा होगा चांदी के चम्मच में कोई अंडा नहीं खाता है। चांदी के चम्मच में अंडे क्यों नहीं खाते भाई, ये तो अजीब बात सुनने मिल रही है। चांदी के चम्मच में आप अंडा नहीं खा सकते क्योंकि चांदी का चम्मच जो है वो सिल्वर है और अंडे के अंदर होता है सल्फर। अंडे की जो ऊपरी सतह होती है वाइट वाइट, उसके अंदर सल्फर होता है। तो सिल्वर के साथ जो है ये सल्फर मिलकर सिल्वर सल्फाइड बना लेता है। क्या बना लेता है? सिल्वर सल्फाइड, जो कि सिल्वर को गला देता है। सिल्वर को क्या करता है? गला देता है सिल्वर सल्फाइड। इसलिए सिल्वर के अंदर जो है कभी अंडा नहीं खा सकते। दोस्तों से पूछना कोई सिल्वर के अंदर अंडा खाया गया किसी ने। आगे देखते हैं सोने को कठोर बनाने के लिए। पहली बात आप बता देता हूँ सोने का फॉर्मूला क्या होता है, ओरस होता है। सोने का फॉर्मूला ए यू होता है। और कुदरती तौर पर जब आप सोने को, देखो सोना जो है ना वो संयुक्त अवस्था में नहीं पाया जाता, मुक्त अवस्था में पाया जाता। ये इसका कोई और पोर नहीं होता, बहुत कम इसके अयस्क होते हैं। ये सीधे सीधे सोने की अवस्था में पाता है, पाया जाता है। तो ये 24 कैरेट का मिलता है जो कि बहुत ज़्यादा मुलायम है। तो आपको 24 कैरेट के सोने के आभूषण तो नहीं बना सकते, आपको इसको थोड़ा हार्ड करना पड़ता है। तो हार्ड करने के लिए इसके अंदर या तो तांबा मिलाया जाता है या मिलाई जाती है चांदी। तो तांबा चांदी मिलाने के बाद ये थोड़ा कठोर हो जाता है। तो 22 कैरेट के सोने का उपयोग करते हैं हम लोग। आगे देखते हैं। और एक बात और बता दूं, कैरेट जो है, कैरेट ये सोने की, ये कैरेट जो है ये वजन नापने की, भार नापने की एक इकाई है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, कैरेट किस चीज की इकाई है? तो कैरेट किस चीज की इकाई है? भार नापने की इकाई है। ये एसएससी में पूछा जा चुका है अभी साइंटिफिक असिस्टेंट के अंदर। आगे देखते हैं, आयरन पायराइट जिसको एफ ई एस टू बोलते हैं, फेरस सल्फाइड, या आयरन पायराइट को जो है झूठा सोना बोलते हैं। आपने सुना होगा रोल्ड गोल्ड, या फिर ये कहा होगा कि यार सोने से कम नहीं और खो जाए तो कोई गम नहीं। तो वो झूठा सोना जो होता है वो एफ ई एस टू होता है। आयरन पायराइट बोलते हैं इसको, आयरन पायराइट बेवकूफ़ों का सोना कहते हैं इसको। आगे देखते हैं, स्वर्ण लेपन में पोटेशियम ओरिया, पोटेशियम ओरिसाइनाइड का प्रयोग करते हैं। स्वर्ण का अगर लेप लगाना है आपको, स्वर्ण का, स्वर्ण जैसा दिखने लगे तो आप ओरिसाइनाइड का प्रयोग करते हैं, प्रयोग करते हैं। ये एक वैद्युत अपघट्य है ओरिसाइनाइड। अब आगे देखते हैं, ओरिक क्लोराइड का उपयोग सर्प विरोधी सुई बनाने में किया जाता है। ओरिक क्लोराइड क्या होता है? ए यू सी एल टू होता है। तो ये ओरिक क्लोराइड है। तो जो जो सांपों के अंदर सुई लगाई जाती है, जो सांपों के अंदर सुई लगाई जाती है वो है ओरिक क्लोराइड की बनी हुई, ताकि सांपों का जहर जो है इस सुई को गलाए ना। आगे देखते हैं, प्लेटिनम को सफेद सोना कहते हैं, इंपॉर्टेंट। प्लेटिनम को क्या कहते हैं? सफेद सोना कहते हैं। बहुत ज्यादा महंगी धातु है ये भी।
और पारा जो है, पारे को क्विक सिल्वर कहते हैं। पारा का फॉर्मूला क्या होता है? एच जी होता है, मरकरी, जो कि द्रव अवस्था में पाया जाता है पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड पर। इसको क्विक सिल्वर के नाम से भी जाना जाता है। इसका निष्कर्षण मुख्यतः सिनेबार से होता है। सिनेबार इसका अयस्क है, जिसका फॉर्मूला है H G S. H G S दिखाई नहीं दिया वहाँ, अब बना देता हूँ। एच जी एस जो है सिनेबार का फॉर्मूला है, तो इसके अंदर से सिल्वर निकाली जाती है, सॉरी मरकरी, मरकरी निकाली जाती है, पारा निकाला जाता है सिनेबार के अंदर से। और इसको जो है लोहे के बर्तन में रखा जाता है, क्योंकि लोहे के बर्तन में ये किसी तरह की रिएक्शन नहीं करता है। आपको मैंने एक बार बता चुका है, बता चुका हूँ कि जब मरकरी को किसी भी धातु के साथ मिला देते हैं तो ये amalgam बना देती है। क्या बना देती है? Amalgam. लेकिन लोहे के साथ ये रिएक्शन नहीं करती है, लोहे के साथ ये amalgam नहीं बनाती है। अगर क्वेश्चन आ जाए कि amalgam के अंदर कौन सी धातु पाई जाती है, तो एच जी तो पाई ही जाती है, क्योंकि एच जी के बिना amalgam बनता ही नहीं है मरकरी। आगे देखते हैं, और इसका पारे का उपयोग जो किया जाता है, ट्यूबलाइट है, जो आपने व्हाइट ट्यूबलाइट देखी है उसके अंदर जो जो सफ़ेद सफ़ेद कलर का होता है तो वो पारे की वाष्प होती है। पारे की वाष्प को आर्गन के साथ भर देते हैं। आगे देखते हैं सीसा। सीसा क्या होता है? आप घबराए नहीं, ये लेड को बोलते हैं सीसा, जो कि रेडियो एक्टिव तत्वों का क्षय होने के बाद, उनका अपघटन होने के बाद बनता है, जो कि स्थायी तत्व है। तो सीसा सबसे ज्यादा स्थायी तत्व है, इसका उपयोग कागज पर लिखने में होता है। ठीक है, आपको समझ आ गया होगा। अभी अभी मैंने बताया कि स्थायी तत्व क्यों है, क्योंकि रेडियो एक्टिव तत्वों का क्षय होने के बाद ये बनता है। अब क्या है, लेड आर्सेनिक नामक मिश्र धातु का उपयोग गोली बनाने में होता है। लेड आर्सेनिक धातु का प्रयोग किया जाता है, मिश्र धातु का प्रयोग गोली बनाने में किया जाता है। कार्बन सीसे का उपयोग जो किया जाता है कृत्रिम अंगों के निर्माण में किया जाता है। तो पूछ सकता है कि लेड आर्सेनिक गोली का उपयोग, लेड आर्सेनिक का उपयोग कहाँ करते हैं, तो लेड आर्सेनिक, लेड आर्सेनिक का उपयोग जो करते हैं वो करते हैं गोली बनाने में। आगे देखते हैं लेड ऑक्साइड को। लेड ऑक्साइड का आपको फॉर्मूला पता है? अगर नहीं पता तो अब पता चल जाएगा। लेड ऑक्साइड होता है पीबीओ, जिसको हम litharj बोलते हैं। ये एक उभयधर्मी होता है, मैंने बताया था ना कि लेड जो है एक उभयधर्मी है। तो ये उभयधर्मी tin, tin lead, carbon silicon germanium tin lead, carbon family का आता है। तो carbon family सिलिक carbon silicon germanium tin lead जो आता है, ये पूरे के पूरे इसमें से जो आधे नीचे के हैं ये मिश्र धातु, ये जो है, ये जो है उपधातु और धा, उपधातु है, ये धातु और अधातु दोनों की तरह बिहेव करते हैं, या फिर आप यूँ कहें कि ये जो है अर्धचालक हैं, तो ये दोनों की तरह बिहेव करते हैं। एसिड से भी रिएक्शन करते हैं इनके ऑक्साइड, और बेस से भी रिएक्शन करते हैं। तो ये मैं आपको बता भी चुका था पीछे कि इनके ऑक्साइड जो होते हैं वो उभयधर्मी होते हैं। तो लेड ऑक्साइड जो है इनके ऑक्साइड उभयधर्मी होते हैं, घबराने की कोई बात नहीं, पढ़ चुके हैं। आगे देखते हैं, बेसिक लेड कार्बोनेट को white lead कहा, कहा जाता है। बेसिक मतलब क्षारीय, लेड कार्बोनेट का फॉर्मूला क्या है? PbCO3। तो लेड कार्बोनेट का उपयोग, बेसिक लेड कार्बोनेट का उपयोग जो किया जाता है white lead बनाने में किया जाता है। इसे सफेदा भी कहते हैं। सफेदे का फॉर्मूला क्या है? PbCO3। सफेदे का फॉर्मूला क्या है? PbCO3। लेड की दो होती है, कार्बोनेट की दो होती है, वैलेंसी हो गया वैलेंस। लेड टेट्राइथाइल का उपयोग या फिर टेट्रा इथाइल लेड का उपयोग, टेट्रा इथाइल लेड मतलब चार तो इथाइल होंगे, सी टू एच फाइव, चार इथाइल होंगे और लेड, बैलेंस लेड की दो भी होती है, चार भी होती है। तो टेट्रा इथाइल लेड का फॉर्मूला होता है ये, याद कर लीजिए, ये भी कई बार पूछा गया है टेट्रा इथाइल लेड का फॉर्मूला क्या है। और इसका उपयोग जो होता है, टेट्रा इथाइल लेड का उपयोग जो होता है अपस्फोटन को कम करने के लिए होता है। अपस्फोटन क्या है? जो इंजन होते हैं, फोर स्ट्रोक इंजन हो या फिर टू स्ट्रोक इंजन हो, चाहे वो डीजल इंजन हो या पेट्रोल इंजन हो, तो उनके अंदर जो फ्यूल है, जो तेल है, उसके, उसका एक टाइम होता है जलने का कि किस टाइम पे फ्यूल जो है जलना स्टार्ट होगा। अगर फ्यूल पहले ही जलना स्टार्ट हो जाए तो इसको बोलते हैं अपस्फोटन। तो अपस्फोटन को रोकने के लिए जब अपस्फोटन होता है तो एक अजीब सी आवाज़ आती है इंजन के अंदर से, खट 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 की, जो ब्लास्ट होता है अंदर चलता है उसकी, तो उसको रोकने के लिए टेट्राइथाइल लेड का प्रयोग करते हैं। तो मैंने आपको क्या बताया, अपस्फोटन क्या होता है कि जो इंजन में तेल होता है वो उसका तेल की जलने की एक टाइमिंग होती है, कब कब जलना है। तो अगर जलने की टाइमिंग से पहले ही जलना शुरू हो जाए तो उसको बोलते हैं अपस्फोटन। इसको रोकने के लिए टेट्राइथाइल लेड का यूज करते हैं तेल के अंदर डाल के। आगे क्या है, लेड पाइप पीने के जल को ले जाने के लिए प्रयुक्त नहीं हो सकते, क्योंकि लेड जो होती है बहुत खतरनाक होती है धातु, ये जो है बहुत ही ज़्यादा बॉडी के पार्ट्स पर अफेक्ट डालती है और ये विषैले हाइड्रोक्साइड, विषैला लेड हाइड्रोक्साइड उत्पन्न करती है जो कि बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है बॉडी के लिए। आगे देखते हैं, विद्युत उपकरण में प्रयुक्त होने वाले फ्यूज तार लेड और टिन से बना मिश्र धातु होता है। लेड मतलब पीबी, टिन मतलब एसएन से बना हुआ मिश्र धातु होता है। जो घरों में फ्यूज तार होते हैं, फ्यूज तार होते हैं, तो वो जो बना हुआ होता है फ्यूज तार, वो बना हुआ होता है लेड और टिन से। तो लेड और टिन की मिश्र धातु जो होती है ये एकदम गल जाती है, अगर बहुत ज़्यादा गर्म हो जाए तो ये एकदम पिघल जाएगी, इसलिए इसको लेड ऑक्साइड का ही हम मिश्र धातु यूज़ करते हैं। अब अगला देखते हैं, यूरेनियम को आशा धातु कहते हैं। आशा धातु किसको बोलते हैं? यूरेनियम को। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आशा धातु किसको बोलते हैं, यूरेनियम को। और भारत के अंदर अगर यूरेनियम की पैदावार देखी जाए तो झारखंड, झारखंड जहाँ पर कोयला सबसे ज़्यादा होता है तो वहाँ पर यूरेनियम भी सबसे ज़्यादा होता है। लेकिन यूरेनियम की एक कैटेगरी होती है बयानवे यूरेनियम दो सौ अड़तीस, बयानवे यूरेनियम दो सौ पैंतीस तो बहुत ज़्यादा सक्रिय होता है, लेकिन बयानवे यूरेनियम दो सौ अड़तीस ये सक्रिय नहीं होता है।
आगे देखते हैं, यूरेनियम कार्बाइड का उपयोग हैवर विधि से। पहली बात तो आपको बता दूं, हैवर विधि से हम क्या बनाते हैं, अमोनिया का निर्माण करते हैं। तो ये पूछा गया हैवर विधि में किस चीज़ का निर्माण होता है, अमोनिया का। तो यूरेनियम कार्बाइड का उपयोग हैवर विधि में अमोनिया के उत्पादन में उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है। और यूरेनियम का उपयोग परमाणु ऊर्जा के उत्पादन में भी होता है, क्योंकि यूरेनियम क्या है, एक तरह का विस्फोटक पदार्थ है। आगे देखते हैं, यूरेनियम नाइट यूरेनियम के नाइट्रेट एवं एसीटेट का उपयोग फोटोग्राफी में होता है। फोटोग्राफी में इनका उपयोग किया जाता है। यूरेनियम धातु का निष्कर्षण मुख्यतः उसके अयस्क pitchblende में होता है। pitchblende से ही मैडम मैडम क्यूरी ने किस चीज़ की खोज की थी, रेडियम की खोज की थी, जिसका सिंबल आर ए है। और pitchblende से ही हम क्या निकालते हैं, यूरेनियम धातु। आगे देखते हैं, प्लूटोनियम एक भारी रेडियो सक्रिय पदार्थ है। प्लूटोनियम का होता है फॉर्मूला पी यू। तो पी यू जो है ये भी एक बहुत हाँ बहुत भयंकर वाला विस्फोटक है। और जो परमाणु बम होते हैं वो प्लूटोनियम के बनाए जाते हैं। नागासाकी हिरोशिमा पर जो आक्रमण किया गया था अमेरिका के द्वारा जापान पर 1945 में, 6 अगस्त 1945 और 9 अगस्त 1945 में जो आक्रमण किया गया था उसमें प्लूटोनियम के द्वारा बना हुआ परमाणु बम ही था। चलिए आगे देखते हैं। अब इस, इसमें देखने वाले हैं कि हमारे पास जो धातुएं हैं उनके अयस्क कौन कौन से हैं, कौन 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 से अयस्क से हम धातुएं निकालते हैं, उन अयस्कों के नाम। सपोज दैट सोडियम है, आपको पैदा करनी है, सोडियम को आपका निष्कर्षण करना है, सोडियम निकालनी है आपको, तो सोडियम को कहाँ कहाँ से आप निकाल सकते हो। तो पहली बात तो सोडियम ऐसी जगहों पर पाई जाएगी जो सॉल्ट होंगे। तो सोडियम किसके अंदर पाई जाती है, सॉल्ट के अंदर। तो सॉल्ट के अंदर सोडियम पाई जाएगी। तो सॉल्ट कौन कौन से होते हैं, चिली सॉल्ट पीटर, इसके देखो इंपॉर्टेंट है, इसके नाम बता दूं, चिली सॉल्ट पीटर हो गया, फिर बोरेक्स हो गया, और साधारण नमक का तो आपको पता ही है। तो साधारण नमक, बोरेक्स और ट्रोना के अंदर क्या होगा, ट्रोना तो नहीं, चिली साल्ट पीटर के अंदर जो है सोडियम को निकाला जाता है, ट्रोना के अंदर से भी निकाला जाता है, लेकिन जो एग्जाम में पूछा जाता है अयस्क, वो चिली साल्ट पीटर बहुत ज्यादा है, जिसका फॉर्मूला N A N O three है। सोडियम नाइट्रेट को बोलते हैं chilli salt peter. Sodium nitrate को क्या बोलते हैं, chilli salt peter. Sodium nitrate को बोलते हैं चिली साल्ट पीटर। और बोरेक्स का फॉर्मूला आपको ये पता होगा, N A two B four O seven होता है, और दस मॉलिक्यूल होते हैं वाटर के लगे हुए। ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म में पाया जाता है। किस फॉर्म में पाया जाता है, कॉम्प्लेक्स फॉर्म में। तो इससे भी हम क्या निकालते हैं, सोडियम निकालते हैं। अगर ये आएगा बोरोन बनाने के, बोरोन भी, बोरोन किससे बनाई जाती है, तो बोरोन का जो अयस्क है वो N A two B four O seven, क्योंकि इसमें बोरोन भी है, बोरोन भी आपको मिल जाएगी। लेकिन अब अभी हमें यहाँ सोडियम चाहिए, तो सोडियम के लिए N A two B four O seven into ten H two N F है। अब देखते हैं आगे देखते हैं एल्यूमिनियम के। तो इसमें से पहले आपको बता दूं, सोडियम में से आपने कौन से याद करने, चिली साल्ट पीटर, सोडियम नाइट्रेट याद करना, बोरेक्स करना, N A two B four O seven, और साधारण नमक एन ए सी एल याद करना, सोडियम क्लोराइड। और एल्यूमिनियम का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बॉक्साइड, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है और बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है। बॉक्साइड का पहली बात, बॉक्साइड दुनिया में सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो अगर बॉक्साइड देखा जाए दुनिया में सबसे ज़्यादा जो बॉक्साइड होता है वो होता है ऑस्ट्रेलिया के अंदर।
इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चाइना इसका आंसर मत लगा देना, बिल्कुल गलत हो जाएगा। बॉक्साइट का जो उत्पादन होता है, बॉक्साइट पहली बात तो एल्यूमिनियम का और है, अयस्क है, और इसका उत्पादन सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया के अंदर होता है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर होता है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर होता है। और इसका फॉर्मूला होता है ए एल टू ओ थ्री। देखो अगर A L two O three छोड़ दोगे तो ये कहलाएगा कोरेंडम, और A L two O three dot two H two O लगा दोगे, टू एच टू ओ लगा दोगे तो ये कहलाएगा बॉक्साइड एल्यूमिना। क्या कहलाएगा ये? एल्यूमिना। आपको ये याद करना है, बॉक्साइट कोरंडम याद करना है, फेल्सफार को छोड़ो क्रायोलाइट याद करना है, और बस आपको तीन याद करने हैं। तो बॉक्साइट तो मैंने आपको याद करा दिया A L two O three, और इसके बाद कोरंडम भी आपको याद हो गया A L two O three. Bauxite में बस इतना है कि आपको दो एच टू ओ लगाने हैं जो कि कोरंडम में नहीं है। और क्रायोलाइट क्या है? N A three A L F six, N A three A L F six आपको ये याद करना है, N A three A L F six ये क्रायोलाइट का formula, N A three A L F six, N A three A L F six दो तीन बार नाम लीजिएगा आपको याद हो जाएगा। तो इसके ये तीन इंपॉर्टेंट है, पूछे जाएंगे भाई आपसे। अब देख, देख लेते हैं इसको यहाँ को। तीसरा था पोटेशियम। पोटेशियम का जो उत्पादन किया जाता है, देखो पोटेशियम भी जो है सॉल्ट के अंदर पाया जाएगा, जैसे कि potassium nitrate, potassium nitrate K N O three, तो इसको नाइटर बोलते हैं। नाइटर के अंदर होता है पोटेशियम नाइट्रेट, इसके अंदर से आपको क्या निकालना पड़ता है? पोटेशियम। क्या निकालना पड़ता है आपको? पोटेशियम, पोटेशियम नाइट्रेट। और इसका दूसरा कार्नेलाइट, इसको आपको दोनों याद करने हैं। कार्नेलाइट क्या है? पोटेशियम का अयस्क है। क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कार्नेलाइट किसका अयस्क है, तो आपको यहाँ कंफ्यूजन ये होगी कि कार्नेलाइट पहली बात तो अयस्क किसका है, कार्नेलाइट का फॉर्मूला क्या है। बस अगर आपने याद नहीं किया, समझा नहीं, तो समझ लो आपकी वाट लग गई। कार्नेलाइट का फॉर्मूला क्या है? K C L M G C L two dot six H two O, ये इसका फॉर्मूला है, K C L M G C L two six H two O. देखो फॉर्मूले की तो कोई ट्रिक नहीं होती था दोस्त, और ये कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है तो इनकी तो वैसे भी कोई ट्रिक नहीं होगी, तो ये तो आपको थोड़े समझ के याद ही करने हैं, समझ रहे हैं ना आप मेरी बात को। तो कार्नेलाइट का अपना आपको फॉर्मूला याद करना। तो कार्नेलाइट किसका अयस्क है? पोटेशियम का। कार्नेलाइट का फॉर्मूला क्या है? K C L M G C L two dot six H two O, K C L M G C L two dot six H two O. इससे पहले मैंने आपको एक ऊपर याद करा रखा, कौन सा? क्रायोलाइट का फॉर्मूला क्या है? N A three A L F six. अब चलते हैं मैग्नीशियम के। मैग्नीशियम का क्या है मैं बता देता हूँ आपको कौन कौन से याद करने, करने। एक तो डोलोमाइट याद करना, और आपको इप्सम लवण याद करना है, और एक कार्नेलाइट। देखो कार्नेलाइट के अंदर मैग्नीशियम भी था और पोटेशियम भी था, तो कार्नेलाइट मैग्नीशियम और पोटेशियम दोनों का ही अयस्क होगा। तो कार्नेलाइट किसका अयस्क है? मैग्नीशियम का भी है। कार्नेलाइट किसका अयस्क है? पोटेशियम का भी है।
तो कार्नेलाइट का फॉर्मूला तो मैंने आपको ऊपर याद करा दिया, K C L M G C L two dot six H two O. रही बात इप्सम लवण की, तो इप्सम लवण क्या होता है? Magnesium sulphate dot seven H two O. Magnesium sulphate, magnesium का सल्फेट बना दीजिए एम जी एस ओ फोर और six H seven H two O लगेंगे यहाँ पर, सेवन एच टू ओ। तो ये क्या हो जाएगा? इप्सम लवण, इप्सम साल्ट। तो मैं जिस पे आपको याद करा रहा हूँ या आपसे मैं पूछूँगा भी अभी, डोलोमाइट का फॉर्मूला क्या होता है? M G C O three into से into C A C O three. Magnesium carbonate और कैल्शियम कार्बोनेट को बोलते हैं डोलोमाइट। डोलोमाइट किस किस को बोलते हैं? मैग्नीशियम कार्बोनेट और कैल्शियम कार्बोनेट। मैग्नीशियम और कैल्शियम के कार्बोनेट ले लीजिए, उनको बोलते हैं डोलोमाइट। तो magnesium carbonate into calcium carbonate हो गया डोलोमाइट। और carnallite K C L M G C L two, K C L M G C L two into six H two O. और मैंने इप्सम लवण में आपको याद कराया magnesium sulphate dot seven H two O. आगे चलते हैं, आगे चलते हैं कैल्शियम के। देखो कैल्शियम का, देखो डोलोमाइट यहाँ भी याद कीजिए, कैल्शियम के भी, कैल्शियम के में फायदा देगा। डोलोमाइट का फॉर्मूला कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम के कार्बोनेट मैंने अभी बताया आपको, कैल्शियम और मैग्नीशियम के कार्बोनेट होते हैं, याद कर लीजिए। तो कैल्शियम और मैग्नीशियम दोनों मिल सकती है इसके अंदर से। तो डोलोमाइट के अंदर कैल्शियम और मैग्नीशियम दोनों ही हैं। तो डोलोमाइट क्या है? कैल्शियम और मैग्नीशियम का क्या है? ये अयस्क है डोलोमाइट। तो कैल्शियम भी मिलती है इससे और मैग्नीशियम भी। आगे देखते हैं, देखो कैल्साइट भी याद कीजिएगा आपको। कैल्साइट क्या होगा? कैल्शियम कार्बोनेट को बोलेंगे। कैल्शियम कार्बोनेट के अंदर मैग्नीशियम कार्बोनेट और मिला दीजिए, बन गया डोलोमाइट। इसके अंदर से कैल्शियम मैग्नीशियम दोनों ही मिल सकते हैं, दोनों का अयस्क है। जिप्सम वेरी इंपॉर्टेंट, ये वेरी इंपॉर्टेंट। जिप्सम का फॉर्मूला है calcium sulphate into two H two O, calcium sulphate और इंटू टू एच टू ओ। और प्लास्टर ऑफ पेरिस जो होता है वो जिप्सम से ही बनता है, पीओपी, जिसमें कैल्शियम सल्फेट तो होता ही होता है, into half H two O लगा हुआ रहता है। तो calcium sulphate into half H two O, बस ये हाफ का और यहाँ टू का फर्क है। यह है पीओपी का फॉर्मूला, प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला और जिप्सम का। जिप्सम में क्या है? Calcium sulphate into two H two O, और पीओपी में क्या होगा? Calcium sulphate into half H two O. बस इतने याद करना आपको। इसमें, इसमें मैंने तीन, इसमें मैंने आपको तीन ही याद कराए। तो gypsum calcium sulphate into two H two O, उसके बाद कैल्साइट कैल्शियम कार्बोनेट, और कैल्शियम कार्बोनेट, कार्बोनेट में आपको मैग्नीशियम लगा दीजिए, calcium carbonate into magnesium carbonate, ये बन जाएगा आपका डोलोमाइट, जिसके अंदर मैग्नीशियम का भी अयस्क है। तो मैग्नीशियम का अयस्क में आपको डोलोमाइट याद करने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपको याद हो चुका। इप्सम वाला याद कर लीजिए, मैग्नीशियम सल्फेट होता है, magnesium sulphate into seven H two O. आगे देखते हैं, स्ट्रांसियम, स्ट्रांसियम का इतना पूछा नहीं जाता है, स्ट्रांसियम का इतना नहीं पूछा जाता, मेरे हिसाब से इसको बाउंस कीजिए। कॉपर का ये बहुत इंपॉर्टेंट है, copper glance cuprite, copper glance copper pyrite, C U F E S two copper pyrite का फॉर्मूला होता है, copper glance U two S होता है, क्यूप्राइट सी यू टू ओ होता है, सी यू टू ओ क्यूप्राइट हो गया, कॉपर ग्लांस हो गया सी यू टू एस और कॉपर पायराइट हो गया C U F E S two. देखो मेरे तो ये याद है, बस आप लोगों को भी थोड़ी मेहनत करनी है, ये सारे के सारे याद हो जाएंगे। तो क्यूप्राइट क्या है, कॉपर का ऑक्साइड है, ऐसे याद कर लीजिएगा, कॉपर का क्या है ये ऑक्साइड, ऑक्साइड ऑफ कॉपर है ये। तो कॉपर का ऑक्साइड क्या होता है, क्यूप्राइट होता है। कॉपर ग्लांस है कॉपर का सल्फाइड, कॉपर का सल्फाइड, कॉपर का ऑक्साइड हो गया क्यूप्राइट और कॉपर का सल्फाइड हो गया कॉपर ग्लांस। आ गया है कॉपर पायराइट, तो C U F E S two होता है ये। सिल्वर भी इंपॉर्टेंट है, रूबी सिल्वर और हॉर्न सिल्वर, बस दो इंपॉर्टेंट है। हॉर्न सिल्वर होता है ए जी सी एल और रूबी सिल्वर का होता है three A G two S S B two S two. ये मुझे भी याद नहीं है, मैंने याद नहीं कर रखा, बस इतना याद कर रखा कि रूबी सिल्वर का, रूबी सिल्वर जो होती है वो सिल्वर का एक अयस्क है। आगे देखते हैं, हॉर्न सिल्वर का तो याद है ए जी सी एल। सोना, सोना जो निकलता है सिल्वेनाइट से निकलता है, इसका भी मैं चाहूंगा कि आपको याद ना करें क्योंकि ये मुक्त अवस्था में ज़्यादा पाए जाते हैं। बेरियम, बेरियम का मैं बता चुका हूँ, बेराइट का निकलता है जो कि बेरियम सल्फेट को बोलते हैं। बेराइट बेरियम सल्फेट को बोलते हैं बेराइट। बेरियम सल्फेट जो कि सफ़ेद कलर का होता है इसको बेराइट बोलते हैं, अभी पीछे बता रखा था। जिंक, जिंक ब्लेंड, कैलामाइन और जिंकाइड, ये तीनों ही याद करने हैं दोस्तों, मजबूरी है आपको याद करने पड़ेंगे। तो जिंक ब्लेंड का क्या है जेड एन एस और कैलामाइन का क्या है Z N C O three, cal zinc carbonate और जिंक ऑक्साइड को बोलते हैं जिंकाइट। तो आपको ये थोड़े से ही हैं जिन पे मैंने स्टार लगाए हैं, इनको याद कीजिएगा, अच्छे से याद कीजिएगा, आपको बहुत हल्का लगेगा। चलिए आगे देखते हैं, आगे कुछ और metals हैं उनके अयस्क के बारे में देखते हैं। अब इसमें भी देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो हमारे पास धातुएं हैं और उनका अयस्क देख लेते हैं। जैसे कि पारा, पारा सिनेवार से निकलता है, सिनेवार का फॉर्मूला क्या होता है एच जी एस होता है, ये आपको याद करना है, एच जी एस एक ही, ही है इसका, एच जी एस पारे का। मरकरी का क्या सिनेवार, ये हम पीछे पड़ चुके हैं इसलिए हमें टफ नहीं लगेगा। अच्छा, टिन किससे मिलती है, कैसेटेराइट से मिलती है। फॉर्मूला क्या है S N O two, cassiterite. देखो कैसेटेराइट में S N O two tin होगा, टिन का ऑक्साइड ले लीजिए तो बन जाएगा cassiterite, cassiterite S N O two. Galena P V S को बोलते हैं, पीवीएस को क्या बोलते हैं गैलेना, लेड सल्फाइड को गैलेना बोलते हैं।
और इसमें आपको कुछ याद नहीं करना, बस ये याद करना लोहे लोहे के ये इसके आयरन के इंपॉर्टेंट है भाई। देखो जो इंपॉर्टेंट है वो आपको बिल्कुल बेशक बताऊंगा, हेमेटाइट और मैग्नेटाइट। तो मैग्नेटाइट से आपको लग रहा होगा आयरन की वाली प्रॉपर्टी है, तो मैग्नेटाइट का हो जाएगा ये और हेमेटाइट हो जाएगा एफ टू ओ थ्री। तो एफ टू ओ थ्री है मतलब फेरिक है, फेरिक है तो हो, जा, हो जाएगा एफ टू ओ थ्री और यहाँ भी एफ ई थ्री ओ फोर है, तो एफ ई थ्री ओ फोर हो जाएगा, हो जाएगा मैग्नेटाइट। तो मैग्नेटाइट के लिए आयरन ज़्यादा होने चाहिए, ऐसे याद करिएगा। तो आयरन ज़्यादा है तो हो गया मैग्नेटाइट, आयरन कम है तो हो गया हेमाटाइट। तो हेमेटाइट मैग्नेटाइट दोनों हो गए। और लिमोनाइट क्या होता है, देखो लिमोनाइट क्या होता है, limonite F two O three होता है, हेमेटाइट वाला होता है, लेकिन उसके अंदर थ्री एच टू ओ लगे हुए होते हैं, लिमोनाइट बन गया। तो लिमो लिमोनाइट किससे बना, हेमेटाइट से। हेमेटाइट का formula F two O three dot three H two O लगा देंगे तो क्या बन जाएगा ये लिमोनाइट। और सीडराइट भूल जाइए आप, आयरन पायराइट ही ये इंपॉर्टेंट है। लिमोनाइट, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट और आयरन पायराइट। जैसे कॉपर पायराइट था C U F E S two, यहाँ आयरन पायराइट है एफ ई एस टू। ठीक है, आगे चलते हैं। कैल्कोपायराइट, कॉपर पायराइट, सी कैल्कोपायराइट मतलब कॉपर पायराइट भी बोलते हैं इसको, C U F E S two chalcopyrite, इसको भी याद कर लीजिएगा। इसमें से आपको और याद नहीं करना। pitchblende है आप याद कर लीजिएगा, कर लीजिएगा बस। pitchblende का फॉर्मूला क्या होता है, U three O eight. U three O eight जो होता है pitchblende का फॉर्मूला होता है, जिससे यूरेनियम बनता है और रेडियम बनता है। अब देखते हैं धातु, अधातु और उनके यौगिकों के उपयोग। देखो उपयोग तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन हमें वही उपयोग देखना है जो इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसे कि फेरस का ऑक्साइड, फेरस ऑक्साइड क्या होता है, एफ ई टू, फेरस ऑक्साइड की बात कर रहे हैं तो हो जाएगा एफ ई ओ। तो फेरस ऑक्साइड जो है हरा कांच बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। और ये लवण तो होता ही है, इसका लवण में भी बनाने में उपयोग किया जाता है, जैसे फेरस सल्फेट हो गया एक्सेट्रा। अब एफ थ्री ओ फोर है, ये क्या होता है, हेमेटाइट ये होता है। एफ थ्री ओ फोर मैंने अभी बताया, ये मैग्नेटाइट होता है। तो ये जेवरात पर पॉलिश करने में यूज़ किया जाता है और फेरिक रबड़ में तो इसका इस्तेमाल होता ही है। एफ ई ओ एच का होल जो है प्रयोगशाला में प्रतिकारक के रूप में काम करता है और दवा बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। आगे चलते हैं, ferrous sulphate dot seven H two को, इसको बोलते हैं हरा कसीस और इसका उपयोग करते हैं मोहर लवण बना, बनाने में। तो मोहर लवण मोहर लवण बनाने में इसका उपयोग करते हैं F E S O four dot seven H two O. कभी कभी मोहर लवण का फॉर्मूला पूछ लेता है, तो ये मोहर लवण का भी फॉर्मूला है F E S O four dot seven H two O.
अच्छा, आयोडीन का निर्माण क्या होता है? अगर सिल्वर आयोडाइड, सिल्वर आयोडीन ले लिया जाए, सिल्वर आयोडाइड ले लिया जाए तो वो कृत्रिम वर्षा कराने में प्रयोग किया जाएगा। लेकिन प्योर आयोडीन जो है ये टिंचर बनाने के लिए यूज किया जाता है, tincture of iodine. Tincture of iodine क्या होता है? अगर आयोडीन एथाइल अल्कोहल के साथ मिला दी जाए, एथाइल अल्कोहल मतलब शराब के साथ मिला दी जाए आयोडीन, तो इसको बोलते हैं टिंचर ऑफ आयोडीन। रंग बनाने में इसका, रंग बनाने में इसका उपयोग था। आगे देखते हैं ब्रोमीन। टिंचर गैस बनाने में इसका उपयोग किया जाता है और प्रतिकारक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है, औषधि बनाने में प्रयोग किया जाता है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो कि मनुष्य की आंतों में पाया जाता है, पाचन के लिए काम में आता है, तो इसका उपयोग अम्लराज बनाने में भी किया जाता है। अम्लराज किसे कहते हैं? जिसमें तीन एच सी एल होते हैं प्लस एक होता है एच एन ओ थ्री, तो अम्लराज बनाने में इसका उपयोग करते हैं मेन। क्लोरीन का उपयोग कहाँ होता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के निर्माण के अंदर, मस्टर्ड गैस बनाने में, ब्लीचिंग पाउडर बनाने में। ब्लीचिंग पाउडर का formula C A C A O C L two, सब पीछे बता चुका हूँ आपको, रिवीजन लगवा दिया मैंने सबका। सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग कहाँ होता है? एक ये चीनी को जलाने में इसका उपयोग किया जाता है, रंग उत्पादन में इसका उपयोग किया जाता है, स्टोरेज बैटरी में इसका उपयोग किया जाता है। जो लेड बैटरी होती है, इसके अंदर लेड बैटरी होती है तो उसके अंदर H two S O four डाला जाता है लेड बैटरीज के अंदर। सल्फर डाइऑक्साइड का उपयोग क्या है? इसका उपयोग जो है ऑक्सीकारक के रूप में किया जाता है और विरंजक के रूप में किया जाता है। विरंजक किसको बोलते हैं? रंग उड़ाने के लिए। ये टेम्परेरी रंग उड़ा देता है किसी भी चीज़ का, किसी भी चीज़ का टेम्परेरी रंग उड़ा देता है, कुछ देर के लिए रंग उड़ा देता है, बाद में रंग खुद ब खुद आ जाता है, लेकिन रंग उड़ाने में इसका उपयोग किया जाता है। चलिए आगे चलते हैं। एच टू एस का निर्माण देखा जाएगा तो एच टू एस क्या होता है? हाइड्रोजन सल्फाइड होती है। हाइड्रोजन सल्फाइड ये हवा के अंदर उपस्थित रहती है। हवा के अंदर उपस्थित रहने की वजह से आप घरों पर पुताई करते हो, अपने घरों पर कलर करते हो, तो घरों का कलर खुद ब खुद गायब कैसे हो जाता है? उसका कलर क्यों उड़ जाता है? उसका कलर उड़ाने के लिए जो वायुमंडल में उपस्थित हाइड्रोजन सल्फाइड है वो बहुत बड़ा कारण बनती है। हाइड्रोजन सल्फाइड जो कि वायुमंडल में उपस्थित है, उसमें सल्फर जो है, सल्फर जो है कलर को उड़ा देती है दीवारों का। अगर कपड़े सुखाने डालोगे तो कपड़ों का कलर उड़ जाएगा। धीरे धीरे ये कलर उड़ाने में इसका उपयोग किया जाता है और इस सल्फाइड के निर्माण में इसका उपयोग किया जाता है। आगे देखते हैं सल्फर का उपयोग। तो सल्फर का उपयोग कहाँ किया जाता है? मैंने जैसे कि एक रिएक्शन बताई थी आपको, वल्केनाइजेशन। क्या वल्केनाइजेशन जो रिएक्शन बता रही थी, वल्केनाइजेशन ऑफ रबर, रबर का वल्केनाइजेशन करते हो आप, तो रबर के अंदर जब आप एस एट की रिएक्शन कराते हो रबर के साथ, तो ये रबर जो होती है तो हार्ड हो जाती थी, रबर हार्ड और मजबूत। तो रबर के अंदर इसका यूज़ करते हैं ताकि रबर के अंदर मजबूती आ जाए, और औषधि में भी इसका इस्तेमाल करते हैं। मैंने वल्केनाइजेशन प्रोसेस का भी रिवीजन लगवा दिया। आगे देखते हैं। अच्छा, अमोनिया का निर्माण कहाँ करते हैं? अमोनिया का निर्माण रेयॉन बनाने में करते हैं। देखो रेयॉन क्या होता है, जब polyamide C O N H two, ग्रुप की रिएक्शन कर रहे थे हम एल्कोहल मतलब एसिडिक ग्रुप से, तो हमारे पास क्या बन रहा था, एक फाइबर बन रहा था रेयॉन। तो रेयॉन किसका, रेयॉन किससे बना, पॉलीएमाइड से। तो एन एच टू किससे बनता है, एन एच थ्री से, तो इसलिए इसका रेयॉन बनाने में उपयोग है। नाइट्रोक्स, नाइट्रस ऑक्साइड का उपयोग होता है शल्य चिकित्सा में। नाइट्रस ऑक्साइड जो है शल्य चिकित्सा में उपयोग होता है। और आपको कभी-कभी क्वेश्चन पूछता है कि हंसाने वाली गैस किसको कहते हैं, तो वो है नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ। तो शल्य चिकित्सा में नशा देने के लिए किया जाता है मरीज को। आगे फास्फोरस, ये लाल फास्फोरस होता है जो कि दिया सलाई बनाने में यूज होते हैं। दिया सलाई आपने माचिस देखी होगी, माचिस के ऊपर, माचिस की तिल्ली के ऊपर जो लगा हुआ होता है रेड कलर का, तो वो लाल फास्फोरस होता है। आगे देखते हैं प्रोड्यूसर गैस किसको बोलते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन को। कार्बन मोनोऑक्साइड जो कि बहुत खतरनाक वाला एसिड का काम करती है, ये कार्बन मोनोऑक्साइड दम घोटने के लिए भी यूज की जाती है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन का मिश्रण जो है ये प्रोड्यूसर गैस कहलाता है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड और एन टू के मिश्रण को बोलते हैं प्रोड्यूसर गैस। आपको ये पूछेगा प्रोड्यूसर गैस किसको कहते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस नाइट्रोजन के मिश्रण को प्रोड्यूसर गैस कहते हैं। तो सस्ते ईंधन के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। आगे देखते हैं वाटर गैस किसको बोलते हैं, तो कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन के मिश्रण को वाटर गैस कहते हैं। तो वेल्डिंग के लिए इसका उपयोग किया जाता है। कोल गैस किसको बोलते हैं, ईंधन के रूप में इसका उपयोग किया जाता है कोल गैस का, जो कोयले के द्वारा बनती है। अच्छा आता है कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड का भी कुछ उपयोग हो सकता है क्या? बिल्कुल हाँ, सोडा वाटर बनाने में कार्बन डाइऑक्साइड का ही उपयोग किया, किया जाता है और आग बुझाने वाले यंत्रों में कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग किया जाता है। आग बुझाने वाले यंत्रों में कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड अगर आग लग रही है और कार्बन डाइऑक्साइड चारों तरफ से इसको घेर ले तो आग बुझ जाती है, क्योंकि ऑक्सीजन नहीं मिलती आग को, आग जलती है ऑक्सीजन की अवस्था उपस्थिति में। कार्बन मोनोऑक्साइड जो आता है सी ओ सी एल टू बनाने में यूज होता है, कार्बोनिल क्लोराइड। आगे देखते हैं ग्रेफाइट। ग्रेफाइट का उपयोग पेंसिल में, इलेक्ट्रोड बनाने में, स्टोव की रसा-, स्टोव की रंगाई में, लोहे के बने पदार्थ पर पॉलिश करने के लिए भी इसका यूज करते हैं। पॉलिश के लिए इसका यूज किया जाता है पत्थरों के ऊपर भी। हीरा, डायमंड, डायमंड जो है उसको तो आभूषण बनाने में, कांच काटने में इसका उपयोग किया जाता है। फिटकरी का फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है। फिटकरी का फॉर्मूला क्या होता है, K two S O four L two S O four का whole thrice dot two H twenty four H two O. तो फिटकरी का फॉर्मूला ये है। फिटकरी को जो है कपड़ों की रंगाई के लिए इसका उपयोग करते हैं और पानी को साफ करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। चमड़े के उद्योग में भी इसका उपयोग करते हैं।
Aluminium silicate A L two S O four का whole thrice dot eighteen H two ये कागज़ उद्योग में इसका उपयोग करते हैं, कपड़ों की छपाई पर इसका उपयोग किया जाता है। आगे एल्यूमिनियम क्लोराइड, अनार्द aluminium chloride A L C L three को पेट्रोलियम के भाजक में उपयोग करते हैं और मर्क्यूरिक क्लोराइड को H G C L two को कैलोमल बनाने में इसका उपयोग करते हैं। ये कीटनाशक के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है। मर्क्यूरिक ऑक्साइड होता है एच जी होता है, जो कि मलहम बनाने में इसका उपयोग करते हैं। जहर के रूप में भी मर्क्यूरिक ऑक्साइड का उपयोग किया जाता है। और मरकरी जो कि आपको पता है थर्मामीटर के अंदर लगी हुई होती है, थर्मामीटर के अंदर यही ऊपर को चढ़ती है, नीचे को आती है। थर्मामीटर हो गया या फिर जो दाब मापी होती है, दाब नाप नापते हैं, एस्थेटोस्कोप जो होता है डॉक्टरों के पास, एक तो एस्थेटोस्कोप होता है डॉक्टर के पास जो कि आपको बताता है दिल की धड़कन को, और एक होता है एक होता है जिससे बॉडी का प्रेशर नापते हैं। तो बॉडी का प्रेशर नापने के लिए जो उसके अंदर और उसके अंदर जो ऊपर को भागता है वो भागता है सफ़ेद सफ़ेद कलर का मरकरी, वही नीचे को आता है। तो थर्मामीटर में इसका उपयोग किया जाता है और, और इसका उपयोग जो किया जाता है शल्य चिकित्सा में भी किया जाता है। आगे देखते हैं जिंक सल्फाइड, श्वेत पिगमेंट के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। जिंक सल्फेट या उजला थोथा, आपको उजला थोथा का फॉर्मूला पूछेगा, Z N S O four dot seven H two O को उजला थोथा कहते हैं। ये आंखों के लिए रोशन लोशन बनाने में किया जाता है। आंखों के लोशन जो होते हैं वो उजला थोथा Z N S O four dot seven H two O के ही होते हैं। आगे है जिंक क्लोराइड का उपयोग, तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में इसका उपयोग किया जाता है। और जिंक ऑक्साइड का उपयोग मलहम बनाने में। जिंक का उपयोग कहाँ किया जाता है? बैटरी के ऊपर हाइड्रोजन बनाने में, और आयरन के ऊपर लेप चढ़ाने के लिए भी जिंक का उपयोग किया जाता है। लेप जो होता है चढ़ा हुआ, जिससे आयरन जो होती है ख़राब नहीं होती है। कैल्शियम कार्बाइड का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो कैल्शियम साइनाइड एवं एसिटिलीन के निर्माण में। कैल्शियम कार्बन कार्बाइड पर जब पानी की रिएक्शन कराई जाती है तो एसिटिलीन बनती है, आपको बताया था मैंने पहले। अच्छा, ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल कहाँ करते हैं? चेहरे पर लोग आजकल लड़के जो है चेहरे पर ब्लीचिंग पाउडर यूज़ करते हैं चेहरे को खूबसूरत करने के लिए और रंग उड़ाने के लिए चेहरे का। तो चेहरे का रंग उड़ाने के लिए अच्छे से ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल कीजिए। आता है क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म के उत्पादन में भी ब्लीचिंग पाउडर का काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस में आपको इसका फॉर्मूला बता चुका हूँ, calcium sulphate dot half H two, ऐसा देखिए। जिप्सम जो था आपका calcium sulphate into two H two O था, लेकिन ये calcium sulphate half H two होता है। तो ये प्लास्टर घर में जो होती है पीओपी डिजाइनिंग करने में यूज़ होता है, मूर्ति बनाने में इसका उपयोग किया जाता है, छतों एवं दीवारों को चिकना बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। आगे चलते हैं।
कैल्शियम कार्बोनेट का जो इस्तेमाल किया जाता है चूना बनाने में किया जाता है। कैल्शियम कार्बोनेट क्या क्या होता है? कैल्शियम कार्बोनेट एक तरह का पत्थर है, तो इसके अंदर कैल्शियम निकाल के दंतमंजन या टूथपेस्ट बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। सीमेंट बनाने में भी इसका उपयोग बहुत ज़्यादा होता है। सफ़ेद सीमेंट होता है कैल्शियम कार्बोनेट के थ्रू ही बनाया जाता है। कैल्शियम सल्फेट या फिर जिप्सम का formula calcium sulphate into two H two मैं आपको बता चुका हूँ। तो ये क्या होता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने में इसका उपयोग सबसे ज़्यादा होता है और अमोनियम सल्फेट बनाने में भी इसका उपयोग करते हैं। आगे देखते हैं कैल्शियम का उपयोग कहाँ करते हैं। तो कैल्शियम का उपयोग पेट्रोलियम से सल्फर हटाने में, तो पेट्रोलियम के अंदर जो सल्फर होता है उसे हटाने के लिए कैल्शियम डाल दीजिए, हो जाएगा। Magnesium chloride, magnesium chloride into six H two O कि ये क्या होता है? ये रुई की सजावट जो होती है उसमें इसका उपयोग करते हैं। आगे देखते हैं मैग्नीशियम कार्बोनेट, मैग्नीशियम कार्बोनेट का उपयोग कहाँ करते हैं? दंत मंजन बनाने में। आगे, आगे है मैग्नीशियम का उपयोग, तो ये है धातु मिश्रण बनाने में या फिर मिश्र धातु बनाने में, फ्लैश बल्ब बनाने में इसका उपयोग किया जाता है मैग्नीशियम का। मैंने आपको बताया था फ्लैश बल्ब के अंदर क्या होता है, मैग्नीशियम का वायर होता है प्लस उसके अंदर नाइट्रोजन गैस डाल दी जाती है मैग्नीशियम के वायर के साथ, मैग्नीशियम का वायर लगा होता है। तो फ्लैश बल्ब बनाने में जो होता है मैग्नीशियम का उपयोग होता है। आगे देखते हैं मैग्नीशियम ऑक्साइड का उपयोग कहाँ होता है। मैग्नीशियम ऑक्साइड का उपयोग जो होता है, ये रही मैग्नीशियम ऑक्साइड, तो औषधि में होता है रबर पूरक बनाने में। आगे देखते हैं मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग कहाँ होता है? ये चीनी उद्योगों में मोलासिस से चीनी तैयार करना, कराने में होता है। तो एक मोलासिस पदार्थ होता है, चीनी उद्योग में मोलासिस से चीनी तैयार करने में एमजी हाइड्रोक्साइड का उपयोग करते हैं। बहुत अच्छा है ये बेस क्षार। कॉपर सल्फेट ये नीला होता, copper sulphate dot five H two O, जिसको नीला थोथा भी बोलते हैं, इंपॉर्टेंट ध्यान रहे। अगर पूछेगा नीले थोथे का फॉर्मूला, फॉर्मूला क्या है तो copper sulphate dot five H two O है। तो ये कीड़ों को मारने में इसका उपयोग किया जाता है और विद्युत सेलों में भी इसका उपयोग किया जाता है। कॉपर के शुद्धिकरण में भी इसका उपयोग होता है। आगे है क्यूप्रिक क्लोराइड, तो C U C L two dot seven H two ये एक ऑक्सीकारक के रूप में काम करता है। जल का शुद्धिकरण करने में इसका उपयोग किया जाता है, धागों की रंगाई में इसका उपयोग किया जाता है। आगे आता है क्यूप्रिक ऑक्साइड सी यू ओ, तो ये ब्लू तथा ग्रीन ग्लास के निर्माण में इसका उपयोग किया जाता है। आगे देखिए cuprous oxide C U two O, तो लाल ग्लास बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। ऊपर आपने देखा क्यूप्रिक था और यहाँ है क्यूप्रस, क्यूप्रस की वैलेंसी होती है एक, क्यूप्रिक की होती है दो। तो क्यूप्रिक क्लोराइड बनाने में ब्लू तथा green glass, blue green glass बनाने में और लाल ग्लास बनाने में आपको क्या करना पड़ेगा, क्यूप्रस क्लोराइड का उपयोग करना पड़ेगा।
बर्तन बनाने में भी इसका उपयोग होता है और brass तथा bronze बनाने में भी इसका उपयोग होता है। brass मैं आपको बता चुका हूँ और bronze दोनों में इसका उपयोग किया था कॉपर का हमने। सोडियम नाइट्रेट, सोडियम नाइट्रेट से जो है हम N2 का निर्माण करते हैं और सोडियम नाइट्रेट का उपयोग जो है खाद के रूप में भी किया जाता है। पोटेशियम नाइट्रेट या एच एन ओ थ्री के निर्माण में भी इसका उपयोग किया जाता है। सोडियम सल्फेट या ग्लोबल लवण इंपॉर्टेंट, इस पर राइट क्लिक कर दीजिए, इंपॉर्टेंट है। ग्लोबल लवण, ये sodium sulphate into ten H two होता है ग्लोबल लवण का फॉर्मूला। ये औषधि बनाने में या सस्ता कांच बनाने में इसका उपयोग किया जाता है ग्लोबल लवण का। मैं आपसे पूछूँगा ग्लोबल लवण का फॉर्मूला क्या होता है, तो N A two S O four dot ten H two O. आगे देखते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट या फिर खाने वाला सोडा, इंपॉर्टेंट है, पूछता है सोडियम बाइकार्बोनेट क्या होता है, खाने वाला सोडा होता है या धावन सोडा होता है, तो ये होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। अगर बाई लग गया तो खाने लायक हो गया। तो सोडियम बाइकार्बोनेट जो होता है खाने वाला सोडा होता है, इसका फॉर्मूला है N H C O three. आगे देखते हैं, और सोडियम कार्बोनेट जो होता है ये धो, धोवन सोडा होता है या फिर धावन सोडा, कपड़े धोने के लिए जो सोडा यूज होता है वो धावन सोडा है ये। और ये जो है जल की, जल की स्थायी कठोरता दूर करने में भी यूज किया जाता है सोडियम कार्बोनेट का। आगे देखते हैं sodium sodium peroxide, sodium peroxide hydrogen peroxide का फॉर्मूला क्या होता है, एच टू ओ टू। ये एक ऑक्सीकारक का काम करता है और कीड़ों को मारने में भी इसका उपयोग किया जाता है। अच्छा, भारी जल की बात करें तो ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है जिसका परमाणु भार होता है 20। ये न्यूक्लियर में प्रतिक्रिया, न्यूक्लियर प्रतिक्रियाओं में न्यूट्रॉन की गति को हल्का, हल्का करने के लिए ही यूज किया जाता है, ठीक है। और ड्यूटेरियम यौगिक के निर्माण में इसका उपयोग किया जाता है। ये ड्यूटेरियम का ही ऑक्साइड है, जो कि ड्यूटेरियम क्या है, हाइड्रोजन का अपर रूप है। अब हाइड्रोजन देख लेते हैं। हाइड्रोजन जो है अमोनिया के निर्माण में और कार्बनिक यौगिक के निर्माण में इसका उपयोग होता है। और द्रव हाइड्रोजन का उपयोग रॉकेट ईंधन के रूप में किया जाता है। सोडियम, सोडियम जो है सोडियम परऑक्साइड बनाने के लिए सोडियम का इसको इस, मतलब इस्तेमाल किया जाता है। इसमें आता है इंपॉर्टेंट सातवां, वो है पोटेशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर। इसे लाल दवा के नाम से जाना जाता है। यह जल को कीटाणु रहित करने के लिए इसका उपयोग किया जाता था। पहले ज़माने में क्या हुआ करता था, कुएँ हुआ करते थे, तो कुओं के अंदर जो पानी हुआ करता था वो नीचे गंदगी हो जाया करती थी, तो उसके अंदर लाल दवा डाल दिया करते थे। तो लाल दवा क्या थी, जो पानी था, जो पानी था उसके अंदर जो गंदगी थी उसके साथ कोएगुलेशन कर लिया करती थी, स्कंदन कर लिया करती थी और नीचे गाद के रूप में बैठ जाया करती थी और ऊपर हो जाया करता था साफ पानी। तो ऊपर का पानी पीने लायक हुआ करता था, इसको बाल्टी के थ्रू खींच लिया करते थे। तो पोटेशियम परमैंगनेट का इस्तेमाल यहाँ होता है। चलिए आगे चलते हैं।
अब यहाँ पर कुछ मिश्र धातुओं का जिक्र किया गया है। दोस्तों आपके लिए सभी मिश्र धातु याद करना तो इतना आसान नहीं है, क्योंकि आपको कंफ्यूजन भी बहुत ज़्यादा होगी। तो कुछ इंपॉर्टेंट मिश्र धातु याद कर लेते हैं, जैसे कि पीतल हो गया, कांसा हो गया, German silver हो गई, रोल्ड गोल्ड हो गया, गन मेटल हो गई। जिन पर मैं निशान लगा रहा हूँ उनको देखेंगे। और जी मैं बताता हूँ, टाँका, जो टाँका लगा हुआ होता है टाँका, उसका हो गया। और ड्यूरालुमिन, चलो इसको छोड़िए, टाइप मेटल इसको भी छोड़िए, बस इतने देखने हैं बस हमको। तो ऊपर से चलते हुए आते हैं। तो पीतल क्या होता है, पीतल के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ पहले भी, अगर आपने, आपने वीडियो ध्यान से देखी है तो पीछे मैंने जिक्र किया है, कॉपर और जिंक होता है। तो कॉपर और जिंक जो होता है, जहाँ पर कॉपर और जिंक हो तो वो बन जाता है पीतल, और कांसे के अंदर क्या होता है, कॉपर और टिन होता है। सिल्वर, German silver के अंदर क्या होता है, एक होती है रूबी सिल्वर, एक होता है German silver. तो German silver के अंदर क्या होता है, कुजीनी, कुजीनी, German silver का होता है कुजीनी, कुजीनी। आपको ऐसे याद करना, कॉपर जिंक निकल। और German silver का इस्तेमाल करते हैं बर्तन बनाने में। German silver का शॉर्टकट मैंने आपको बना, बता दिया, कुजीनी। तो कुजीनी क्या हो गया, कॉपर जिंक निकल। तो ये German silver का। और कॉपर जिंक कूजी, कूजी क्या होता है, पीतल के लिए होता। पीतल के लिए क्या यूज करोगे, कूजी। और कूनी, इसको कूटी, सॉरी कोट, कूटी बोलेंगे कांसे को, कूजी बोलेंगे पीतल को। ये थोड़ी बहुत शॉर्टकट बना लीजिए, वैसे याद तो हो जाएगा, इजी है। बस कुजीनी आपको ध्यान रखना है, ये क्या है, German silver के लिए। रोल्ड गोल्ड क्या होता है, कॉपर के अंदर अगर एल्यूमिनियम मिला दी जाए तो कॉपर लेंगे 90%, एल्यूमिनियम लेंगे 10%। तो कॉपर के अंदर अगर एल्यूमिनियम मिला दी जाए तो बन जाएगा रोल्ड गोल्ड। देखो तीन चीजें हैं, कॉपर के अंदर अगर जिंक मिला दी तो बन गया brass, brass मतलब पीतल। कॉपर के अंदर अगर जिंक मिला दी तो बन गया पीतल, और कॉपर के अंदर अगर टिन मिला दी तो बन गया bronze, ठीक है। और कॉपर के अंदर अगर एल्यूमिनियम मिला दिया तो बन गया रोल्ड गोल्ड, और कॉपर के अंदर जिंक मिला दी और निकल मिला दी कोजिनी, तो बन गया German silver. तो इन सब के अंदर कॉपर तो कॉमन ही है। गन मेटल क्या होता है, कॉपर के अंदर जिंक मिला दो, साथ में टिन मिला दो, तो कॉपर के अंदर जिंक और टिन मिला दी जाए तो बन जाएगा गन मेटल। और टाँका क्या होता है, ये सब अच्छा हटके है, टिन और लेड मिला हुआ होता है। टाँका जो सोल्डर होता है, जो वायर को जोड़ने के लिए यूज करते हैं, वायर आपने देखा होगा मोबाइलों के अंदर तो नहीं, जो जो इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस होती हैं उनके अंदर टाँके लगे हुए होते हैं, तार जो लगे होते हैं टाँकों के थ्रू लगे हुए होते हैं। तो टाँकों के थ्रू लगे हुए होते हैं तो वो क्या होता है, वो टिन और लेड का जो है एक मिश्र धातु होता है। तो जोड़ों में टाँका लगाने के लिए इस, इसका इसका उपयोग किया जाता है।
अब पढ़ लेते हैं इस्पात के बारे में। इस्पात क्या होता है? steel होता है। steel के अंदर दोस्तों इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इसके अंदर कार्बन कितनी होती है। लोहा जिसके अंदर पॉइंट वन से लेकर वन पॉइंट पाँच परसेंट तक कार्बन की मिली हुई होती है तो उसको इस्पात कहते हैं। इस्पात किसको बोलते हैं? steel किसको बोलते हैं? जिसके अंदर कार्बन कितना मिला हुआ होता है लोहे के अंदर? 0.1 परसेंट से 0.1 परसेंट से 1.5 परसेंट तक। ठीक है, आगे देखते हैं। इस्पात के कुछ और भी हैं, जैसे कि स्टेनलेस steel हो गया, टंगस्टन हो गया, सिलिकॉन इस्पात हो गया। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको ये देखना है कि steel के अंदर कितने परसेंट कार्बन है। चाहे तो आप इनको पढ़ लेना। आगे देखते हैं। ये इस्पात के टाइप तो आप देख ही चुके होंगे, मैग्नीज इस्पात, निकेल इस्पात, ये मैं नहीं बता रहा, ये बस आप देख लीजिए, रीडिंग लगा लीजिए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बस इतना ध्यान रखना है कि इस्पात के अंदर जो कार्बन की मात्रा होती है वो 0.1 परसेंट से लेकर 1.5 परसेंट तक होती है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंजीनियरिंग स्टूडेंटों को पढ़ाया जाता है। आगे देखते हैं एनीलिंग क्या होता है। ये प्रोसेस इंपॉर्टेंट है। एनीलिंग क्या प्रोसेस है? एनीलिंग एक ऐसा प्रोसेस है, इस्पात को उच्च ताप पर गर्म करके धीरे धीरे ठंडा करने पर, उस इस्पात क्या होती है? steel होती है। आपने इसको बहुत ज़्यादा गर्म कर दिया और धीरे धीरे इसको ठंडा कर रहे हैं। एक होता है बहुत जल्दी से ठंडा करना, जैसे कि आपने इस्पात को गर्म किया और एकदम ठंडे पानी के अंदर डाल दिया, तो एक तो हो गया ये, और एक हो गया धीरे धीरे ठंडा करना। बहुत गर्म इस्पात थी, आपने हटा के एक तरफ को रख दी, तो ये जो है धीरे धीरे ठंडी होगी। तो इस विधि को क्या कहते हैं? एनीलिंग कहते हैं। तो इस्पात को उच्च ताप पर गर्म कर धीरे धीरे ठंडा करने पर उसकी कठोरता घट जाती है। तो उसकी कठोरता क्या होती है? घट जाती है, वो एकदम अधिक कठोर नहीं हो पाता है। और इस प्रक्रिया को बोलते हैं एनीलिंग। तो एनीलिंग में ऐसा पूछ सकता है कि एनीलिंग प्रोसेस क्या है, तो आप जब स्टेटमेंट पढ़ोगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि एनीलिंग क्या है। और amalgam तो अपना जाना पहचाना है, लेकिन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, हर बार एसएससी पूछती है। amalgam क्या होता है? पारा अगर किसी भी मेटल के अंदर मिला दिया जाए आयरन को छोड़ के, तो वो मिश्र धातु बना लेता है, जिसको कहते हैं amalgam. ठीक है, अब कुछ धातुएं जैसे कि amalgam नहीं बनाती, जैसे कि लोहा, प्लेटिनम, कोबाल्ट, निकेल, टंगस्टन, इन धातुओं को छोड़कर ये धातुएं जो है amalgam नहीं बनाती, मतलब मरकरी इन धातुओं के साथ किसी तरह की कोई रिएक्शन नहीं करती। मरकरी, मरकरी का फॉर्मूला ये है, लोहे का एफ ई है, प्लेटिनम का पी टी है, कोबाल्ट का सी ओ है, निकेल का एन आई है और टंगस्टन का डब्ल्यू है। इनके साथ किसी तरह की कोई रिएक्शन नहीं करती है। तो दोस्तों ये बहुत ही बड़ा चैप्टर था और हमने कवर कर दिया है metals का। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत रात में वीडियो बनाई जाती है यार, इसको आप एक बार सब्सक्राइब जरूर कर दें और शेयर कर दें हमारी इन वीडियोस को। Thank you so much.